MP land revenue code एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है एमपी सिविल जज एग्जामिनेशन के लिए। प्रीलिम्स में इससे पांच क्वेश्चंस आते हैं पांच नंबर के, और मेंस में दो क्वेश्चंस आते हैं eight marks each. Total sixteen marks का वेटेज मेंस में इसका है, जितना किसी और सब्जेक्ट का होता है जैसे सीपीसी या सीआरपीसी या आईपीसी। अब प्रॉब्लम एमपीएलआरसी के साथ यह है कि इसे आपने उतने अच्छे तरीके से नहीं पढ़ा है जितना आपने कोई दूसरा लॉ का सब्जेक्ट पढ़ा है, क्योंकि आपने इसे उतनी बार नहीं पढ़ा है, शायद एक बार ही पढ़ा है या नहीं ही पढ़ा है, और पढ़ा भी है आपने तो सिर्फ प्रोविजंस को याद किया है आपने, उसे बिल्कुल भी समझा नहीं है। इस सब्जेक्ट को आपके एग्जाम के लिए सिंप्लीफाई करने के लिए हम दो छोटे वीडियोस लेके आए हैं। Today is the first video. ये वीडियो तीन पार्ट्स में डिवाइड होगा, जिसमें पहले मैं आपको इंट्रोडक्शन बताऊंगा इस एक्ट का कि पर्पस क्या है, क्या है ये एक्ट, इसके बारे में। दूसरा पार्ट डील करेगा with the authorities under MPLRC. आपने प्री में भी क्वेश्चंस देखे होंगे, कहीं पे तहसीलदार कुछ काम कर रहा है, कोई चीज कलेक्टर कर रहा है, उसमें बड़ा कंफ्यूजन होता है। So we'll try our best to simplify this for you. और दो, और जो लेटर पोर्शन होगा, थर्ड पार्ट जो इस वीडियो का जो एंड पोर्शन होगा, वो डील करेगा एरियाज में। अगर आपने एक बार भी एमपीएलआरसी पढ़ा है तो आपको पता होगा कहीं पे ब्लॉक है, कहीं पे विलेज है, सेक्टर है, सर्वे नंबर है, प्लॉट नंबर है, ये सारी चीजें हैं क्या, उसको थोड़ा सा समझ लेंगे तो याद रखने में इजी होगा। इसके बाद जो सेकंड वीडियो हमारा आएगा उसमें मैं एक एक प्रोविजन वाइज आपको यह बताऊंगा कि किस प्रोविजन से एग्जैक्टली क्या क्वेश्चन प्री का आएगा। लेकिन उन सारी चीजों को याद रखने के लिए एक प्री रिक्विजिट है कि आप ये बेसिक्स अच्छे से समझ लें एमपीएलआरसी के, ताकि आपको याद करने में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। Hello everyone, this is uh, Nitesh Chaubey. I'm the founder director of ALEC. So let's start this video and uh, make sure that you have MPLRC's Bare Act with you. अपने साथ आप MPLRC का नया वाला अमेंडेड वाला बेरेक्ट जरूर रखें इस वीडियो को देखते टाइम, ताकि जो भी मैं चीजें यहाँ पे कंक्लूड करूंगा चार्ट्स के फॉर्म में आपको बताऊंगा, आप उसके प्रोविजंस भी क्रॉस चेक करते जाइए कि कहां से वो चीजें कंक्लूड हो रही हैं। मैं मेंशन करते जाऊंगा किस प्रोविजन से क्या चीज हम कंक्लूड कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। देखिए, एमपीएलआरसी का जो सेक्शन 57 है वो ये कहता है कि मध्य प्रदेश में जितना भी लैंड है, this whole land belongs to the state government. पूरा लैंड किसको बिलोंग करता है? स्टेट गवर्नमेंट को बिलोंग करता है। तो फिर बाकी लोग जो कहते हैं ये हमारी जमीन है, ये हमारी जमीन है, वो एक्चुअली टेन्योर होल्डर्स हैं, वो उस जमीन को होल्ड कर रहे हैं, लेकिन it belongs to the government. अब एज भूमि स्वामी आप इस लैंड को होल्ड करते हैं।
सेक्शन 158 इस एक्ट का डिफाइन करता है कि भूमि स्वामी होता क्या है। ठीक है, तो आप तो कुछ समय के लिए या आपको सिर्फ ये दिया गया है फॉर your usage है जमीन गवर्नमेंट की, तो ऑब्वियस सी बात है गवर्नमेंट इस पे आपको चार्ज करेगी, कोई चार्ज आपसे लेगी। तो land revenue जो वर्ड है ये एक्चुअली वही है जो स्टेट आपसे लेता है रेवेन्यू, उसके लैंड को आपको यूजेज के लिए देने के लिए जो रेवेन्यू स्टेट गवर्नमेंट आपसे लेता है उसी को कहते हैं land revenue. अब ये पूरा एक सिस्टम है कि लैंड्स को कैसे डिवाइड किया जाएगा डिफरेंट कैटेगरीज में और उससे कितनी land revenue ली जाएगी, ये डिपेंड करेगा कि लैंड किस पर्पस के लिए आप इस्तेमाल कर रहे हैं। एजुकेशनल पर्पसेस के लिए हो रहा है तो अलग land revenue का कैलकुलेशन होगा, इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए अलग होगा, कमर्शियल पर्पसेस के लिए अलग होगा, ड्वेलिंग हाउस के लिए अगर आप यूज कर रहे हैं तो अलग कैलकुलेशन होगा। इस तरीके के से assessment होता है land revenue का, जिसके लिए अथॉरिटीज की जरूरत है। जैसे कि सेक्शन 11 में आप जानते होंगे Revenue officers के बारे में बताया है, तो वो आपको देखना है। अब वहां पे भी बड़ा कंफ्यूजन होता है, तो उसको हम उस कंफ्यूजन को क्लियर करेंगे आज। तो ये जो अथॉरिटीज और ये जो पूरा सिस्टम डेवलप किया गया है ये किस चीज के अराउंड है, क्योंकि गवर्नमेंट को आपसे रेवेन्यू लेना है लैंड पे, ठीक है, तो उसको मैनेज करने के लिए, इस पूरे सिस्टम को मैनेज करने के लिए एक्चुअली ये एक्ट होता है। ये पर्पस है MP land revenue code का, ठीक है। अब ये जो अभी प्रेजेंट आप मध्य प्रदेश देख रहे हैं या ये जो land revenue code है, ये तो 1956 के में जब रीऑर्गेनाइजेशन हुआ स्टेट्स का और प्रेजेंट मध्य प्रदेश बना तब की कहानी है। अभी जो प्रेजेंट मध्य प्रदेश है, अभी 10 डिवीजन है एमपी में, ये तो अभी की कहानी है, बट उसके पहले अलग था एमपी। जैसे आप देखिए अभी जो प्रेजेंट डिवीजन है वो ये 10 डिवीजन हैं एमपी में, चंबल, ग्वालियर, उज्जैन, भोपाल एंड ऑल। ये तो प्रेजेंट मध्य प्रदेश है, लेकिन रीऑर्गेनाइजेशन के पहले अलग स्ट्रक्चर था, वो स्ट्रक्चर कुछ ऐसा था। और अब ये जो अलग अलग रीजन्स थे पुराने, महाकौशल, मध्य भारत, विंध्य प्रदेश, सिरोंज तहसील, भोपाल स्टेट, इन रीजन्स को मिला के प्रेजेंट मध्य प्रदेश बनाया गया। तो देखिए अब जैसे ये सिरोंज तहसील पहले राजस्थान का पार्ट थी, उसको यहां इंक्लूड कर दिया गया। ये अलग अलग एरियाज थे, भोपाल स्टेट एक अलग था, महाकौशल रीजन एक अलग था। अब ये जितने रीजन थे यहां अपने land revenue से के रिगार्डिंग अपने अपने इनैक्टमेंट्स या लॉज थे। ये जो अलग अलग land revenue के सिस्टम्स चल रहे थे, एक सिंगल स्टेट में अलग रेवेन्यू सिस्टम्स नहीं हो सकते हैं, इसीलिए रीऑर्गेनाइजेशन के बाद एक यूनिफॉर्म लॉ की जरूरत थी और mp lrc इसीलिए इनेक्ट किया गया। ये पर्पस है मध्य प्रदेश land revenue code का। अब इन रीजन्स के बारे में मैं आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि जब आप एक इंपॉर्टेंट मेंस का क्वेश्चन है भूमि स्वामी सेक्शन 158, भूमि स्वामी किन्हें बनाया गया, तो वो इस हर रीजन के में जो पहले से लैंड होल्ड कर रहे थे उनको अब प्रेजेंट वाले में भी भूमि स्वामी बनाया गया, उसको आपको पूरा याद करना होता है। I hope with the help of this map आप उसको इजीली याद कर पाएंगे, क्योंकि ये रीजन से आप थोड़ा फैमिलियर हो जाइए कि ये अलग-अलग रीजन्स को मिला के मध्य प्रदेश बना है। तो अब आगे की कहानी यहीं से शुरू होगी, ठीक है। तो ये तो एक बेसिक है MP land revenue code का कि कौन से दूसरे पार्ट्स को मिला के बना और वहां अपने अपने land revenue के सिस्टम चल रहे थे। अब एक यूनिफॉर्म सिस्टम ला दिया गया mp lrc के फॉर्म में। अब ये जो प्रेजेंट एक्ट हमारे सामने है इसमें बहुत सारी अथॉरिटीज हैं अलग-अलग। जैसे अगर आप सेक्शन 11 देखेंगे तो उसमें Revenue ऑफिसर्स की एक बड़ी सी लिस्ट दी है। अब आप अलग-अलग प्रोविजंस में अलग-अलग रेवेन्यू ऑफिसर का नाम देखते हैं। एक क्वेश्चन तो प्रीलिम्स में सीधे यहीं से आता है, uh, which of the following is not a revenue officer. तो उसमें इनमें से तीन आपको मिलेंगे और एक जो मिलेगा वो या तो रेवेन्यू इंस्पेक्टर नॉर्मली होता है या पटवारी। वो भी अथॉरिटी तो है mp lrc में, बट वो रेवेन्यू ऑफिसर नहीं है। कोतवार, पटवारी, पटेल, रेवेन्यू इंस्पेक्टर, ये सब अथॉरिटीज तो हैं अंडर mp lrc, लेकिन रेवेन्यू ऑफिसर नहीं है। ध्यान रखिएगा, यही चारों चीजों में से कुछ एक आता है ऑप्शन में जो, अ, रेवेन्यू ऑफिसर नहीं होते। सो ये जो लिस्ट भी दी हुई है इसके बारे में बहुत क्लियर कट डिवीजन नहीं है। सेक्शन 11 ने तो सिर्फ एक लिस्ट प्रिस्क्राइब कर दी है, लेकिन इसके आगे के सेक्शन 12 के बाद से अगर आप प्रोविजन पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो आपको थोड़ी सी इस चीज पे क्लैरिटी आएगी कि ये अथॉरिटीज कौन है, कौन किसके अंडर काम करता है। उसको मैं थोड़ा सा सिंप्लीफाई आपके लिए यहाँ पे कर देता हूं। ये जो अथॉरिटीज अंडर mp lrc, इसमें सबसे ऊपर होता है बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, जो स्टेट का एक ही होगा। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, अ, सेक्शन 3 में दिया हुआ है इसका कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। अ, एक प्री का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कि इसकी प्रिंसिपल सीट कौन सी होती है, तो that is Gwalior. तो एक स्टेट का एक बोर्ड ऑफ रेवेन्यू होगा सबसे पहले। उसके बाद 2018 के अमेंडमेंट के बाद स्टेट गवर्नमेंट को पावर दे दिया गया है कि वो स्टेट में एक प्रिंसिपल रेवेन्यू कमिश्नर अपॉइंट कर सकते हैं। सेक्शन 13 ए में इसका अपॉइंटमेंट के बारे में बात है, वहां लिखा है स्टेट गवर्नमेंट मे अपॉइंट, तो वो चाहे तो एक प्रिंसिपल रेवेन्यू कमिश्नर अपॉइंट कर सकती है स्टेट के लिए। अब बाकी जो फर्दर ऑफिसर्स की लिस्ट है वो डिवीजन, डिस्ट्रिक्ट, सब डिवीजन और तहसील के लेवल पे है। तो उस डिवीजन में हम ऑफिसर्स को देखते हैं। अब इसका अगर आपको, जो अभी मैं आपको चार्ट देने वाला हूं, अगर आपको इसका सोर्स चाहिए तो उसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा 11 के बाद के प्रोविजन, 12 से लेके सेक्शन 12 से 22 तक में ये सारी बातें लिखी हुई हैं। तो देखिए, अब स्टेट को क्या किया है, अलग-अलग डिवीजन में डिवाइड किया है, ये मैंने आपको बताया। मध्य प्रदेश के 10 डिवीजन है जो अभी हमने मैप पे देखे। तो हर एक डिवीजन का जो हेड होता है वो होता है कमिश्नर। एक डिवीजन का जो हेड ऑफिसर होगा वो होगा कमिश्नर, और साथ में एडिशनल कमिश्नर्स के भी अपॉइंटमेंट हो जाते हैं। इसके बाद हर डिवीजन डिवाइडेड होता है डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स में, अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट होती है डिवीजन के अंदर। डिस्ट्रिक्ट का जो हेड होगा वो होगा कलेक्टर, और साथ में एडिशनल कलेक्टर भी अपॉइंट होंगे।
इसके बाद जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं they are further divided into sub division. District का फर्दर डिवीजन है सब डिवीजन, और उसके लिए जो ऑफिसर अपॉइंट होता है वो है सब डिविजनल ऑफिसर या एसडीओ। अब देखिए एसडीओ कोई अलग पर्सन नहीं है। अभी आप अगर सेक्शन 11 अपने सामने रखें इस अथॉरिटी को पढ़ते समय, तो वहां पे तो भैया 19 ऑफिसर्स हैं, ठीक है, तो वो अलग-अलग पर्सन नहीं है, एक ही पर्सन अलग-अलग फंक्शन परफॉर्म करता है तो उसका अलग ऑफिस हो जाता है। ये बिल्कुल उस तरह है जैसे एक पर्सन अपॉइंट होता है सिविल जज, अब वही मजिस्ट्रेट भी है, जब क्रिमिनल मैटर सुनेगा तो मजिस्ट्रेट है, सिविल मैटर सुनेगा तो वो सिविल जज कहलाता है। उसी तरीके से यहां अथॉरिटीज है, इतने पर्सन नहीं होते हैं, पर्सन सेम रहेगा, वो दो तीन अलग-अलग फंक्शन परफॉर्म कर रहा है, इसीलिए उसका डेजिग्नेशन चेंज होगा। तो जो असिस्टेंट ज्वाइंट डेप्यूटी कलेक्टर हैं उन्हीं के ऊपर पावर कंफर्म, कन्फर किया जाता है एसडीओ का, सब डिविजनल ऑफिसर का, सेक्शन 22 में आपको मिल जाएगा। इसके बाद और जो डिस्ट्रिक्ट है उसमें डिफरेंट तहसील्स होती हैं। ये जो तहसील है इसका इंचार्ज बनाया जाता है तहसीलदार को। तहसीलदार के साथ एडिशनल तहसीलदार और नायब तहसीलदार के भी अपॉइंटमेंट्स mp lrc में है, काफी इंपॉर्टेंट ऑफिसर्स हैं, कई जगह इसके बारे में प्रोविजंस में हम पढ़ते हैं। तहसीलदार के साथ एक अपॉइंटमेंट और होता है जो डिस्ट्रिक्ट के लिए जितने चाहे स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंट कर सकती है, एक डिस्ट्रिक्ट में जितने चाहे उतने सुपरिटेंडेंट ऑफ लैंड रिकॉर्ड। इनके फंक्शंस पे एग्जैक्टली कोई ऐसा नहीं है, जो भी कोड कन्फर करेगा फंक्शन वो परफॉर्म करेंगे। तो एक डिस्ट्रिक्ट में एक सेपरेट अपॉइंटमेंट होता है सुपरिटेंडेंट लैंड रिकॉर्ड या असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट लैंड रिकॉर्ड का। अब अगर आप इस लिस्ट को देख रहे हैं पूरा, तो और सेक्शन 11 में जो लिस्ट दी हुई है Revenue ऑफिसर्स की, उससे आप कंपेयर करेंगे तो कुछ ही नाम यहां पे आए हैं। बहुत सारे ऐसे ऑफिसर्स हैं जिनका नाम अभी तक मैंने नहीं लिया। ये किस वजह से है वो मैं आपको बता देता हूं। तो देखिए, जो पूरा ये सिस्टम है mp lrc में, जो पूरा land revenue का सिस्टम है, इसमें बहुत सारे फंक्शंस हैं। इसमें डिस्प्यूट्स रिजॉल्व करना है, कोई अगर ट्रेसपासर ट्रेसपास करता है किसी के लैंड पे तो उसके लिए पेनल्टी वगैरह लगानी, बहुत सारे काम हैं। उनमें से एक इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है लैंड सर्वे का। चैप्टर 8 स्पेसिफिकली इसके लिए डील करता है। 2018 में पूरा अमेंड हुआ है, पहले 7 8 दो चैप्टर थे, अब 7 हटा के सिर्फ 8 आ गया है नया, और इसमें पूरा लैंड सर्वे के बारे में दिया। ये एक सेपरेट फंक्शन है जो अथॉरिटीज को परफॉर्म करना है। लैंड सर्वे बेसिकली होता क्या है, जितना भी लैंड है एमपी का उसको डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड किया, विलेजेस में डिवाइड किया, सेक्टर में डिवाइड किया, और फिर उनके पूरे रिकॉर्ड्स मेंटेन करने हैं। ये जो पूरा फंक्शन है इसे कहा जाता है लैंड सर्वे। अब लैंड सर्वे के लिए कुछ नए अपॉइंटमेंट्स हैं अथॉरिटीज के, और मेजॉरिटी फंक्शन यही लोग परफॉर्म करेंगे, लेकिन इनके डेजिग्नेशन चेंज हो जाएंगे। ये ठीक उसी तरह है जैसे सिविल जज और मजिस्ट्रेट होता है। ठीक, तो देखिए लैंड सर्वे के लिए सबसे पहले 61 में तो लैंड सर्वे डिफाइंड है, फिर 62 में एक अपॉइंटमेंट है जो कि है आपका कमिश्नर लैंड रिकॉर्ड या एडिशनल कमिश्नर भी साथ में अपॉइंट हो जाते हैं। तो कमिश्नर लैंड रिकॉर्ड एक सेपरेट अपॉइंटमेंट है अंडर सेक्शन 62, ये एक ऑफिसर अपॉइंट होता है। इसके बाद जो फर्दर इसकी हायरार्की है लैंड सर्वे के पर्पस के लिए, उसमें नेक्स्ट ऑफिसर जो है वो होता है आपका डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर। एक डिस्ट्रिक्ट का ये हेड होता है, ये वही डिवीजन का, और डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर जो होगा एक डिस्ट्रिक्ट का हेड। अब ये कोई अलग पर्सन नहीं होगा, ध्यान रखिए। ये जो डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर है कलेक्टर को ही असाइन कर दिए जाते हैं पावर डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर के, ठीक है। ये अलग है, कमिश्नर अलग है और एक commissioner land record separate appointment होगा, बट जो कलेक्टर है उसी को डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर के भी फंक्शन परफॉर्म करने हैं। ऐसे ही जो एसडीओ है, सब डिविजनल ऑफिसर, इसको फंक्शन परफॉर्म करना है डेप्यूटी सर्वे ऑफिसर का, ठीक। डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर के नीचे हायरार्की होगी डेप्यूटी सर्वे ऑफिसर की, और ये कौन होता है, एसडीओ ही डेप्यूटी सर्वे ऑफिसर के फंक्शन परफॉर्म करता है। इसके बाद एक और डेजिग्नेशन इसमें है असिस्टेंट सर्वे ऑफिसर। ये असिस्टेंट सर्वे ऑफिसर तहसीलदार, नायब तहसीलदार और ये होते हैं एडिशनल तहसीलदार, तहसीलदार, एडिशनल तहसीलदार, नायब तहसीलदार ही असिस्टेंट सर्वे ऑफिसर का फंक्शन परफॉर्म करेंगे। तो ये बेसिकली वो अथॉरिटीज हैं जो सेक्शन 11 में मेंशन तो हैं, लेकिन कब क्या परफॉर्म, जैसा मैंने कहा पर्सन अलग नहीं है, फंक्शन अलग परफॉर्म करने। ये चार्ट अब अगर आपको ध्यान रहे हमेशा, इस चार्ट को बहुत अच्छे से आप देख लीजिए, क्योंकि जो अपील वगैरह के जो भी क्वेश्चंस होते हैं, जैसे फर्स्ट अपील है तो वहां दिया हुआ है कि एसडीओ के नीचे के जितने ऑफिसर हैं उनकी कोई भी अपील होगी एसडीओ सुनेगा, एसडीओ की अपील कलेक्टर के पास जाएगी, कलेक्टर की कमिश्नर के पास, और कमिश्नर के बाद बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के पास, सीधे यहां से। तो जैसे यहां अपील की हायरार्की है, वैसे यहां भी फर्स्ट अपील की हायरार्की कुछ इसी तरीके से है कि डेप्यूटी सर्वे ऑफिसर इसकी अपील सुनेगा नीचे वाले की, और डेप्यूटी सर्वे ऑफिसर की अपील डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर सुनेगा। बट यहां उसके बाद चेंज है कि कमिश्नर लैंड रिकॉर्ड जो है वो अपील नहीं लेता, ये जो डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर की अपील भी जाएगी कमिश्नर के पास ही, ये ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके से वो सब प्रोविजन अलग है। अभी मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको एक एक प्रोविजन में से क्या क्या क्वेश्चन बनता है वो बताने वाला हूं वहां, लेकिन ये सब काम आएगा। उस वीडियो को देखने के लिए ये प्रीरिक्विजिट है। ये अगर आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया है तो आप उस वीडियो को बहुत अच्छे से समझ पाएंगे, इसीलिए इसे बहुत ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। ये सब चार्ट्स वगैरह अगर आपको चाहिए तो टेलीग्राम चैनल जो है ALEC का, वहां पे ये आपको पीडीएफ फॉर्म में भी मिल जाएंगे, तो वीडियो के बाद आप वहां से ले सकते हैं ये चार्ट्स, ठीक है। तो ये मेरे ख्याल से हायरार्की आपको क्लियर हो गई है और ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है MP lrc को समझने के लिए। अब आपके दिमाग में थोड़ा सा ये क्लैरिटी आएगी कि कौन क्या ऑफिसर है, किसके अंडर कौन काम कर रहा है, ठीक। तो ये हमने डिराइव कहां से किया है, सेक्शन 11 टू 22 ये, और सेक्शन 65, 62 में कमिश्नर और बाकी ये 65 से। आप उसको पढ़ेंगे बिल्कुल आप इसको समझ पाएंगे। सो ये था अबाउट द अथॉरिटीज. इसके बाद अगला जो मैंने आपको कहा था, तीसरी बात जो, या जो तीसरा पार्ट जो मैं इसमें आपको वीडियो में बताने वाला हूं वो है एरिया के बारे में। ये दिया हुआ है सेक्शन 61 में।
तो सेक्शन 61 जो है वो बताता है कि जो एमपी का स्टेट है उसके एरिया कैसे डिवाइड होगा for the purpose of land survey. ठीक, तो यहाँ आप उसको समझ लीजिए, 61 आप बाद में पढ़ लेना, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, इसको सिंप्लीफाइड तरीके से आप यहाँ समझ लीजिए। तो देखिए जितना भी अर्बन एरिया है वो सेपरेट होगा, अर्बन एरिया अलग, नॉन अर्बन एरिया अलग। अब अर्बन एरिया को फर्दर डिवाइड किया जाएगा अलग-अलग सेक्टर्स में। देखिए एडमिनिस्ट्रेशन का जब फंक्शन होता है, एडमिनिस्ट्रेशन के पर्पस से जो डिवीजन है वो तो आपका डिवीजन, डिस्ट्रिक्ट, तहसील वो सब हो गया, ठीक है। लैंड सर्वे के पर्पस से अलग डिवीजन है, आप समझ रहे हैं, फंक्शन दोनों अलग हैं। तो देखिए लैंड सर्वे में जितना भी अर्बन एरिया है उसको सेक्टर्स में डिवाइड किया गया है, अलग-अलग सेक्टर्स। अब इस सेक्टर को फर्दर डिवाइड किया जाएगा सर्वे नंबर और ब्लॉक्स में। सर्वे नंबर जो है ये आपका है एग्रीकल्चरल लैंड। सेक्टर में जितना भी एग्रीकल्चरल लैंड होगा उसको क्या एक नाम दिया गया है, सर्वे नंबर। सेपरेट एरिया जितना एग्रीकल्चर के लिए यूज हो रहा है अर्बन एरिया में एक पर्टिकुलर सेक्टर में, वो हो जाएगा आपका सर्वे नंबर। जो नॉन एग्रीकल्चरल लैंड है वो आपका ब्लॉक में होता है, और ब्लॉक का भी फर्दर डिवीजन है, जैसा आप यहां देख पा रहे हैं प्लॉट नंबर। तो प्लॉट नंबर के कलेक्शन को ही हम ब्लॉक कहते हैं, ठीक है। और ब्लॉक और सर्वे नंबर, क्योंकि ब्लॉक जो है ये नॉन एग्रीकल्चरल लैंड है, तो एग्रीकल्चरल नॉन एग्रीकल्चरल मिला के एक सेक्टर में दो पार्ट्स में ये जो लैंड है डिवाइड रहता है। ऐसा हर सेक्टर में होता है ये डिवीजन। इसके बाद अगर नॉन अर्बन एरिया के डिवीजन पे हम आए तो नॉन अर्बन एरिया को डिवाइड किया गया है डिफरेंट विलेजेस में। जैसे वहां सेक्टर है, यहां अलग-अलग विलेज हैं। अब इन विलेज में अंदर की कहानी बिल्कुल सेक्टर की तरह ही है कि जितना भी एग्रीकल्चरल लैंड होगा वो सर्वे नंबर में डिवाइडेड होगा। जैसे एक पीस ऑफ लैंड होता है ना कि आपके पास एक एकड़ जमीन है, दो एकड़ है, तो अगर वो एग्रीकल्चरल है तो वो एक सर्वे नंबर है, एक यूनिट लैंड की। सो सर्वे नंबर हो गया एग्रीकल्चरल लैंड और ब्लॉक्स हो गए नॉन एग्रीकल्चरल लैंड, ठीक। और ब्लॉक्स फर्दर डिवाइडेड है प्लॉट में। आपके पास जैसे होता है ना नॉन एग्रीकल्चरल रेजिडेंशियल पर्पस के लिए जो इस्तेमाल हो रहा है एक प्लॉट का piece, so that plot are divided into uh, or clubbed into, rather I should say, they are clubbed into blocks, ठीक है। और दोनों मिला के सर्वे नंबर और block, agricultural, this is agricultural, this is non agricultural, दोनों मिला के आपका विलेज हो जाएगा नॉन अर्बन एरिया की कहानी। तो इस तरीके से ये एरिया डिवाइडेड है, क्योंकि भाई लैंड सर्वे अमेंडमेंट के बाद आया 2018 के बाद, मेंस के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और उसको पढ़ने और समझने के लिए ये आपको पहले समझना पड़ेगा कि लैंड को किस तरीके से डिवाइड किया गया। I hope इस वीडियो से आपको कुछ क्लैरिटी इन चीजों पे मिल जाएगी। अब अगर आप प्रोविजन या उनके अंदर की चीजें याद करेंगे ना, थोड़ा सा इजी होगा आपके लिए याद रखने में भी और लॉन्ग टर्म तक आप उसको थोड़ा सा रिटेन कर पाएंगे। सो, अगला वीडियो हमारा जो आएगा उसमें मैं, आप प्लीज अपने अपने बेरेक्ट उसमें साथ में रखें, बेरेट में मैं एक एक प्रोविजन में मार्क कराऊंगा कहां से क्या क्वेश्चन प्री में आएगा। एमपी में पांच क्वेश्चन है, we will ensure कि वो पांचों आपसे बन जाएं, ठीक है। इस वीडियो के ये जो चार्ट है या जो मैंने इसके पहले अथॉरिटीज का चार्ट दिया, अगर आपको वो चाहिए है तो ALEC के टेलीग्राम चैनल पे आप चले जाएं, वहां हमने ये पीडीएफ शेयर किया हुआ है। और अगले वीडियो का आप वेट करें, जल्दी वो नेक्स्ट वीडियो आएगा, उसमें बेरेट के साथ आप बैठें। If this uh, video was helpful for you, then uh, please like the video and subscribe our channel. Thank you. Hello everyone, this is uh, Nitesh Chaubey और मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि नेक्स्ट वीडियो में हम mp lrc के एक एक प्रोविजन में ये डिस्कस करेंगे कि क्या MPCJ प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है। तो इस वीडियो को देखने से पहले आप दो चीजें इंश्योर कर लें कि आपने पिछला वाला mp lrc का वीडियो देख लिया है और इस वीडियो को देखते समय आप अपना बेरेट साथ में रखें ताकि जो जो प्रोविजंस और प्रोविजन के अंदर जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं वो आप वहीं पे साथ में नोट डाउन करते जाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। The first section in this act is short title, extent and commencement. तो देखिए शॉर्ट टाइटल, एक्सटेंट, कमेंसमेंट में दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। पहला तो mp lrc कहां कहां अप्लाई होता है, so whole of Madhya Pradesh except the land under forest act. Indian forest act के अंडर जो लैंड आता है उस पर अप्लाई नहीं होगा, ये ध्यान रखिएगा। दूसरा date of commencement, so commencement की डेट है इसकी सेकेंड अक्टूबर 1959। ये दोनों क्वेश्चन यहां से इंपॉर्टेंट हैं। इसके बाद डेफिनेशन सेक्शन पे आते हैं, सेक्शन टू। उसमें सबसे पहले जो डेफिनेशन दी हुई है वो है आबादी। अब देखिए यहाँ पे एक तो ये क्लॉजेस इंपॉर्टेंट है कि सेक्शन टू के किस क्लॉज में आबादी दिया हुआ है। आबादी होता क्या है? विलेज का वो पोर्शन, वो लैंड जिसे रेजिडेंशियल पर्पस के लिए यूज किया जाता है इनहेबिटेंट्स द्वारा वहां के, ठीक है, that is आबादी। फिर बी है एग्रीकल्चर। यहां से ये सारे क्लॉजेस जो जो मैं मार्क कर रहा हूं ये इन पे क्वेश्चंस प्री में आता है। एग्रीकल्चर किस क्लॉज में डिफाइन है और होता क्या है, तो उसके लिए बेरेट में आप थोड़ा सा प्रोविजन देख लीजिए क्या क्या एग्रीकल्चर में इंक्लूड होता है। तो इसमें सबसे पहले है the raising of annual और पीरियोडिकल क्रॉप होना चाहिए, वो पीरियोडिकल भी हो सकती है, एनुअल भी हो सकती है। Betel leaves, water nut, garden produce, ये तीनों चीजें आप अंडरलाइन कर लें। Then it is horticulture. उसके बाद planting and upkeeping of orchards. Orchards का मतलब होता है जब फ्रूट ट्रीज एक लार्ज क्वांटिटी में ग्रो होते हैं लैंड पे, they are called orchards. Fourth है फॉडर ग्रेजिंग, थैचिंग ग्रास। और फिफ्थ जो है इसका पोल्ट्री, फिशरीज, एनिमल हस्बेंड्री, इसमें मार्क कर लीजिए। ये जरूर यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा एग्रीकल्चर के फिफ्थ पॉइंट में कि ये पोल्ट्री, फिशरी और एनिमल हस्बेंड्री जो हो रही है, this should be five kilometres away from the urban area. Urban area से पांच किलोमीटर दूर हो रही हो तभी एग्रीकल्चर में आएगी, अदरवाइज नहीं आएगी। यहां से ट्रिकी ऑप्शन बन जाता है जिसमें आपको ये तो दिया रहेगा फिशरी या एनिमल हस्बेंड्री, बट फाइव किलोमीटर वाला जो पॉइंट है वो मिसिंग होगा, तो ये जरूर आप ध्यान रखिए। इसके बाद नेक्स्ट है एग्रीकल्चरल ईयर, क्लॉज सी में दिया है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और एग्रीकल्चरल ईयर कब स्टार्ट होता है? सो एग्रीकल्चरल ईयर स्टार्ट होता है फर्स्ट ऑफ जुलाई से, ये ध्यान रखिएगा, फर्स्ट ऑफ जुलाई से एग्रीकल्चरल ईयर, क्योंकि यहाँ पे दो क्वेश्चंस बनते हैं, एक एग्रीकल्चरल ईयर पे क्वेश्चन बनता है और एक बनता है आपका रेवेन्यू ईयर पे। जैसा आप यहाँ देख पा रहे हैं वी में है रेवेन्यू ईयर, इसको ध्यान रखने का रेवेन्यू ईयर स्टार्ट होता है फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को। अब आ, कई बार ये कंफ्यूजन हो जाता है एग्जामिनेशन हॉल में कि जुलाई में कौन सा था और फर्स्ट ऑफ अक्टूबर कौन सा था, तो ध्यान रखिएगा फर्स्ट ऑफ अक्टूबर, अक्टूबर और जो रेवेन्यू ईयर है इसका कोरिलेशन ये है कि रेवेन्यू से सिग्निफाई होता है Diwali. Diwali is considered to be significant from the point of revenue, और दिवाली नॉर्मली अक्टूबर में आती है, तो ध्यान रखिएगा first October is revenue year. और एग्रीकल्चर जो है वो बारिश से रिलेटेड है और रेनी सीजन जो होता है आपका जुलाई होता है, so first July is agricultural year. इसके बाद कोऑपरेटिव सोसाइटी का सिर्फ क्लॉज याद रख लीजिए, कौन से क्लॉज में दिया हुआ है। होल्डिंग इंपॉर्टेंट है, आई होल्डिंग होता क्या है, एक पीस ऑफ लैंड जिसपे सेपरेटली assessment होना है land revenue का, that portion is one holding. Improvement pre के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बट शॉर्ट नोट वगैरह मेंस में आ जाता है। एक बार मैं आपको ब्रीफ कर देता हूं इंप्रूवमेंट होता क्या है। जे में जो दिया हुआ है, देखिए लैंड पे जब आप कोई कंस्ट्रक्शन करते हैं एग्रीकल्चरल लैंड पे, उसके बेनिफिशियल यूज के लिए इसमें दो चीजें आ सकती हैं इंप्रूवमेंट्स में। एक तो वाटर सप्लाई के लिए आप जो कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, जैसे कोई टैंक या फिर आप चैनल या वेल बनवा रहे हैं, दैट इज कवर्ड. और दूसरा है ड्रेनेज, ड्रेनेज के लिए जो कंस्ट्रक्शन आप कर रहे हैं वो भी। फिर जैसा कि आप क्लॉज जे में देख पा रहे होंगे, इसमें सेकंड जो सेकंड पैराग्राफ है वो ये बता रहा है कि क्या इंक्लूड नहीं होता इंप्रूवमेंट में। तो उसमें देखिए जो भी टेम्परेरी नेचर का ये वर्क है, ये पूरा वाटर के लिए और ड्रेनेज, ये अगर टेम्परेरी नेचर का है तो इंक्लूड नहीं होगा, परमानेंट नेचर का होना चाहिए तभी वो इंप्रूवमेंट माना जाएगा। नेक्स्ट क्लॉज है एल, जिसमें दिया हुआ लैंडलेस पर्सन, ये भी इंपॉर्टेंट है फॉर प्रीलिम्स, क्लॉज मार्क कर लीजिए लैंडलेस पर्सन किसमें दिया है और होता क्या है। तो स्टेट गवर्नमेंट एक स्पेसिफिक पोर्शन ऑफ लैंड, एक क्वांटिटी डिफाइन कर देती है कि उस, उस क्वांटिटी से कम जिसके भी पास लैंड है और वो बोनाफाइड एग्रीकल्चरिस्ट है। इसमें फर्स्ट लाइन में आप अंडरलाइन कर लीजिए बोनाफाइड एग्रीकल्चरिस्ट है, और लास्ट लाइन में दिया है होल्ड्स नो लैंड और land less than the area which may be prescribed in this behalf. तो या तो कोई भी लैंड होल्ड नहीं करता है या फिर जो प्रिस्क्राइब्ड लिमिट है मिनिमम वाली उससे कम लैंड होल्ड करता है person, so he is a landless person for these purposes. इसके बाद नेक्स्ट है land revenue, इसको भी आप मार्क कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। land revenue कहां दिया हुआ है, सो सिर्फ क्लॉज बस। इसके बाद सीधे मार्क करिए ओ, मैंगो ग्रोव भी इंपॉर्टेंट है इसमें।
सो मैंगो ग्रोव, जो मैंगो ट्रीज एक लार्ज क्वांटिटी में जब प्लांटेशन होता है वो होता है। इसके बाद ऑर्चर्ड, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, क्लॉज इसका इंपॉर्टेंट है ऑर्चर्ड का, ध्यान रखिएगा, पी में दिया हुआ है ऑर्चर्ड, होता क्या है वो भी मैंने आपको बता दिया है। इसके बाद नेक्स्ट सीधे रेवेन्यू ऑफिसर मार्क कर लीजिए, यू, यू में दिया हुआ है रेवेन्यू ऑफिसर, ये ध्यान रखिएगा बस किस क्लॉज में दिया है, बाकी डेफिनेशन तो कि कौन-कौन रेवेन्यू ऑफिसर होते हैं जो लिस्ट दी हुई है वो तो आपको सेक्शन 11 में मिलेगी। फिर है वी में रेवेन्यू ईयर, ये ध्यान रखिएगा दोनों क्लॉज भी और डेट। नॉर्मली इसका डेट का क्वेश्चन आता है कि रेवेन्यू ईयर कब स्टार्ट होता है या एग्रीकल्चरल ईयर कब स्टार्ट होता है। इसके बाद सेक्टर मार्क कर लीजिए क्योंकि ये नया है, 2018 अमेंडमेंट से है, इसीलिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद सेक्टर के बाद सीधे सर्वे नंबर एक्स, सो बेरेट में आप मार्क कर लीजिए एक्स सर्वे नंबर क्या होता है। तो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि सर्वे नंबर जो एग्रीकल्चरल लैंड होता है उसका जो एक पोर्शन, जैसे प्लॉट्स होते हैं नॉन एग्रीकल्चरल में, ऐसे एक पोर्शन ऑफ लैंड जो है जिसका सेपरेट असेसमेंट होना है, that is survey number, X में दिया हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्लॉज है वो Z2 है, कल्टीवेट पर्सनली। यहां से आपको कंटेंट से क्वेश्चन बन सकता है कि कब, अ, कल्टीवेट पर्सनली होता है और कब नहीं होता। तो उसके लिए आप देखिए, to cultivate personally means to cultivate no one's own account by one's own labour. जब खुद अपने लेबर से आप कर रहे हैं, ओन लेबर इसमें आएगा। इसके बाद दिया हुआ है फैमिली मेंबर, किसी फैमिली मेंबर, अ, के लेबर से कल्टीवेशन हो रहा है तो भी आएगा। और तीसरा है अगर आपने इसके लिए सर्वेंट रखा है, सर्वेंट भी आता है, लेकिन यहाँ ये ध्यान रखिएगा कि इस सर्वेंट को जो पेमेंट हो रहा है that should be, that payment should be cash और काइंड। अगर आप क्रॉप शेयर दे रहे हैं as payment for that labour तो वो कल्टीवेट पर्सनली में नहीं आएगा कि आप किसी की हेल्प ले रहे हैं कल्टीवेशन में और उसको जो प्रोड्यूस हो रहा है फाइनल क्रॉप शेयर उसमें से कुछ शेयर दे रहे हैं तब नहीं आएगा, कैश या काइंड में पे कर रहे हैं तब ही आएगा। इसके बाद नेक्स्ट है अनऑक्यूपाइड लैंड, ये भी इंपॉर्टेंट है। अनऑक्यूपाइड लैंड एक्चुअली वो लैंड है जो कोई होल्ड नहीं कर रहा है on behalf of the government, जो अभी भी गवर्नमेंट के ही पास है कंप्लीटली, वो होता है अनऑक्यूपाइड लैंड। फिर है विलेज, विलेज भी काफी इंपॉर्टेंट है, Z5 में दिया है, ठीक है, एक डेफिनेशन दी है, वो प्रीलिम्स के लिए उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट क्लॉज ध्यान रखिएगा विलेज, विलेज कहाँ डिफाइंड है। तो जो सेक्शन 2 है डेफिनेशन वाला, उसमें से जितने मैंने अभी मार्क कराए हैं आपको सिर्फ इतने ही क्लॉजेज आपको पढ़ने हैं, और जहाँ कंटेंट से क्वेश्चन आ सकता है वो जो मैंने बताया बस इतना आप पढ़ लीजिए। इसके बाद आते हैं चैप्टर 2। तो चैप्टर 2 में constitution of board of revenue दिया है, chapter 2 deals with board of revenue. Section 3 बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो यहां से, अ, क्वेश्चन जो आ सकते हैं, सिर्फ इसका जो सबसेक्शन 1 है बस उसको आप मार्क कर लीजिए कि मेंबर कितने होते हैं बोर्ड में। तो एक आपका होगा प्रेसिडेंट, और इसके अलावा टू अदर मेंबर्स, ये ध्यान रखिएगा, अदर मेंबर्स, दो अदर मेंबर्स और एक प्रेसिडेंट, तीन लोग होंगे बोर्ड में। सेक्शन 4 काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आता ही आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसकी प्रिंसिपल सीट कहां होगी। सो ध्यान रखिएगा प्रिंसिपल सीट जो है वो होगी आपकी ग्वालियर में। ग्वालियर में है principal seat board of revenue की। बस यही दो क्वेश्चन प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, बाकी फंक्शन और वो सारी चीजें ज्यूरिसडिक्शन वगैरह कुछ इंपॉर्टेंट यहां नहीं है। फिर सीधे आप आ जाइए नेक्स्ट चैप्टर पे, chapter 3, revenue officers their classes and powers. इस चैप्टर के बारे में डिटेल में हमने डिस्कशन किया है पिछले चैप्टर में, हायरार्की वाइज मैंने आपको समझाया था कि कौन किसका सबऑर्डिनेट है, उसको जरूर आप देख लीजिए। फिर रेवेन्यू ऑफिसर 11 में डिफाइन किए गए हैं या लिस्ट दी हुई है रेवेन्यू ऑफिसर की, कौन कौन रेवेन्यू ऑफिसर होगा, ये सेक्शन का क्वेश्चन आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर कितने रेवेन्यू ऑफिसर्स हैं, तो ये ध्यान रखिएगा 19, टोटल 19 ऑफिसर्स हैं रेवेन्यू 11 में। कौन नहीं आता, यहां से क्वेश्चन ये भी आता है, which of the following is a revenue officer और which of the following is not. So उसमें ऑप्शन में आपको अथॉरिटीज दूसरे ऑफिसर्स भी हैं बट वो रेवेन्यू नहीं है, जैसे रेवेन्यू इंस्पेक्टर, पटवारी, कोतवार, पटेल, ये सब ऑफिसर्स तो हैं बट वो रेवेन्यू ऑफिसर नहीं है। अथॉरिटीज तो हैं अंडर एमपीएलआरसी बट वो इस लिस्ट में नहीं है। तो यही सारे ऑप्शंस आपको वहां पे आते हैं। Control over revenue officer section 12 देखिए इसके बाद। सो जो कंट्रोल होता है वो सारे जो रेवेन्यू ऑफिसर होते हैं वो सबऑर्डिनेट होते हैं किसके, स्टेट गवर्नमेंट के। सेक्शन इंपॉर्टेंट नहीं है, सेक्शन से क्वेश्चन नहीं आएगा, बस इतना ध्यान रखिएगा कि रेवेन्यू ऑफिसर किसके सबऑर्डिनेट है, तो स्टेट गवर्नमेंट के सबऑर्डिनेट होते हैं। फिर है थर्टीन, थर्टीन इंपॉर्टेंट है, यहां से भी क्वेश्चन ये आता है कि ये ऑल्टर, क्रिएट या एबॉलिश जो करते हैं डिवीजन, डिस्ट्रिक्ट और सब डिवीजन, ये डिवीजन है लैंड का जो मैंने पूरा आपको समझाया था, डिवीजन का हेड कमिश्नर होता है, डिस्ट्रिक्ट में कलेक्टर। सो वो जो डिवीजन है उसको अगर एबॉलिश करना है, ऑल्टरेशन उसमें कोई करना है, तो ये ध्यान रखिएगा ये पावर भी स्टेट गवर्नमेंट। नॉर्मली सेक्शन का क्वेश्चन नहीं आता है यहां से, बट ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि ये कौन करता है। So state government does all this. इसके बाद नेक्स्ट जो प्रोविजन है थर्टीन ए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां आपको सेक्शन का भी क्वेश्चन आ सकता है और प्रिंसिपल रेवेन्यू कमिश्नर का अपॉइंटमेंट कौन करता है, तो ध्यान रखिएगा स्टेट गवर्नमेंट में अपॉइंट लिखा हुआ है थर्टीन ए में। ये 2018 अमेंडमेंट के बाद आया है, इसीलिए काफी इंपॉर्टेंट प्रोविजन है। सेक्शन भी इसमें याद रखिएगा थर्टीन ए। इसके बाद 19 है अपॉइंटमेंट ऑफ तहसीलदार, थोड़ा कम चांस है इसके आने का, बट फिर भी ध्यान ये रखिएगा कि अपॉइंटमेंट ये जो भी है ये स्टेट गवर्नमेंट ही कर रही है।
ठीक, तहसीलदार थोड़ा इंपॉर्टेंट है प्रोविजन, इसीलिए 19 आप मार्क कर लीजिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन इसके बाद नेक्स्ट जो है 22 आप मार्क कर लीजिए, सब डिविजनल ऑफिसर। ये एक्चुअली आपको उस हायरार्की को समझने में भी हेल्प करेंगे जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में चार्ट्स के फॉर्म में समझाई थी, तहसीलदार, एडिशनल और नायब तहसीलदार। फिर सब डिविजनल ऑफिसर, जैसा मैंने पिछले वीडियो में बताया है, ज्वाइंट डेप्यूटी कलेक्टर जो होते हैं उन्हीं पे पावर कंफर किया जाता है। 24 थोड़ा इंपॉर्टेंट है, सेक्शन से भी क्वेश्चन आता है इधर से, तो सेक्शन भी ध्यान रखिएगा। सो 24 इज, अगर स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो रेवेन्यू ऑफिसर के पावर कंफर कर सकती है, ठीक है, किसी भी पब्लिक सर्वेंट पे या लोकल बॉडी के किसी ऑफिसर के ऊपर। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 24। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर 4, ये है chapter 4 procedure of revenue officer and revenue courts. काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इधर पे सेक्शंस के अलावा कंटेंट से भी, मेन कंटेंट से भी क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो 28 वैसे तो सीधे डायरेक्ट क्वेश्चन इससे नहीं आता है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि रेवेन्यू ऑफिसर्स के पास पावर होता है किसी भी लैंड पे वो सर्वे के पर्पज से एंटर हो सकते हैं, power to enter upon survey land, जिस भी लैंड का सर्वे होना वहाँ एंटर हो सकते हैं। अब यहाँ एक इंपॉर्टेंट चीज मार्क आप कर लीजिए, ये सेक्शन स्टार्ट होता है any revenue officer, revenue inspector, नगर सर्वेक्षक एंड पटवारी। अब आप देखिए, एक तो इन्होंने लिख दिया एनी रेवेन्यू ऑफिसर, तो रेवेन्यू ऑफिसर में वो सब आ गए जो सेक्शन 11 की लिस्ट में है। उसके अलावा दो लोग और लिखे हैं यहाँ पे, रेवेन्यू इंस्पेक्टर, नगर सर्वेक्षक, पटवारी। यही चीज मैं आपको समझाना चाह रहा था कि जब ये क्वेश्चन आता है which of the following is not a revenue officer, तो ये ऑप्शन में आएँगे वहाँ रेवेन्यू इंस्पेक्टर, नगर सर्वेक्षक आ सकता है, पटवारी ऑप्शन में यहाँ पे आ सकता है, तो इनका ध्यान रखिएगा, पटवारी, रेवेन्यू इंस्पेक्टर, नगर सर्वेक्षक, ये लोग रेवेन्यू ऑफिसर नहीं होते हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और इसीलिए मैंने 28 आपको मार्क कराया है बस। इसके बाद 29 पावर टू ट्रांसफर केसेस से क्वेश्चंस बन सकते हैं, कौन कहां कहां ट्रांसफर करता है। तो देखिए इसके लिए अगर आपको वो हायरार्की क्लियर है ना, तो आपको इसको पढ़ने में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, जो पिछले वीडियो में हमने डिस्कस करी है। जैसे बोर्ड, सबसे पहले बोर्ड कहां से कहां केस ट्रांसफर कर सकता है एक, तो भाई बोर्ड का जुरिस्डिक्शन क्योंकि पूरे स्टेट पे होता है, तो वो एक डिवीजन से दूसरे डिवीजन केस भेज सकता है, एक डिवीजन की एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिवीजन की किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट के पास आ, सेंड कर सकता है, वहाँ के किसी रेवेन्यू ऑफिसर को दे सकता है। तो ये कहीं भी ट्रांसफर कर सकता है इक्वल रैंक के ऑफिसर्स को, जैसा कि 29 के सबसेक्शन 1 में दिया है। फिर सबसेक्शन 2 बात करता है कमिश्नर के पावर की। तो भाई कमिश्नर कहाँ का हेड होता है, एक, एक डिवीजन का, तो वो अपने डिवीजन में किसी भी एक रेवेन्यू ऑफिसर से दूसरे रेवेन्यू ऑफिसर के पास केस ट्रांसफर कर सकता है। फिर देखिए सेक्शन 30 इंपॉर्टेंट है काफी, ठीक है, इधर कंटेंट से अंदर से क्वेश्चन आते हैं, सेक्शन तो इंपॉर्टेंट है ही।
कंटेंट के अंदर थोड़ा सा ध्यान से एक बार बेरेट में मेरे साथ आप पढ़ लीजिए तो आपको वो हमेशा के लिए एक चीज क्लियर हो जाएगी। तो इसमें सबसे पहले दिया है कलेक्टर और a sub divisional officer may make over any case or class of cases arising under, uh, provision of this code or any other enactment for the time being in force. Underline कर लीजिए फॉर डिसीजन। तो ये दोनों किस लिए ट्रांसफर कर रहे हैं? कलेक्टर या सब डिविजनल ऑफिसर किस लिए मेकिंग ओवर कर रहे हैं केस की? फॉर डिसीजन, ये ध्यान रखिएगा। सो एसडीओ एंड कलेक्टर ये किस पर्पस के लिए मेकिंग ओवर कर रहे हैं? फॉर डिसीजन, डिसीजन के लिए। ये किसी भी अपने सबऑर्डिनेट ऑफिसर को फाइल ट्रांसफर कर सकते हैं for the purpose of decision, ठीक। या फिर ये किसी अपने सबऑर्डिनेट ऑफिसर से विड्रॉ भी कर सकते हैं और किसी दूसरे को दे सकते हैं या खुद डिसाइड कर सकते हैं। ये सारा काम ये लोग कर सकते हैं। अब इसका जो सबसेक्शन 2 है, यहां थोड़ी सी अलग चीज। सबसेक्शन 2 देखिए, commissioner, collector, sub divisional officer और तहसीलदार। अब इधर पे ऑफिसर्स भी काफी सारे हो गए, कमिश्नर भी है इधर पे, कलेक्टर भी है, एसडीओ भी है, तहसीलदार भी, ये सारे मेक ओवर फॉर, ये अंडरलाइन कर लीजिए, make over for inquiry and report. ये वाली जो मेकिंग ओवर है सबसेक्शन 2 की, ये किस पर्पस के लिए है? ये है इंक्वायरी एंड रिपोर्ट के लिए, और पुराना वाला था डिसीजन के लिए। ये डिफरेंस है दोनों सबसेक्शन में। अब सीधे आप रटने बैठ जाते हैं तो प्रॉब्लम होती है याद रखने में, इस तरीके से थोड़ा सा समझ के पढ़ेंगे तो याद ज्यादा रहेगा। सो ये वाला जो सबसेक्शन 2 है ये मेकिंग ओवर है for the purpose of, uh, inquiry and report. तो ये अपने किसी भी सबऑर्डिनेट ऑफिसर को दे सकते हैं इंक्वायरी रिपोर्ट बनाने के लिए, ये सारे ऑफिसर्स कर सकते हैं। लेकिन जो डिसीजन के लिए दे रहे थे सबसेक्शन 1 में, वो कलेक्टर और एसडीओ ही दे रहे थे, ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद सेक्शन 31 काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रोविजन का भी क्वेश्चन आता है किस सेक्शन में दिया हुआ है ये। So conferral of status of courts, जो भी Revenue ऑफिसर्स या बोर्ड जो है इसमें उनपे कोर्ट का स्टेटस कंफर किया गया है अंडर सेक्शन 31। दो चीजें इंपॉर्टेंट हैं, देखिए, अ, board, uh, the board of board or a revenue officer while exercising power under this code or any other enactment for the timing in force to inquire into or to decide any question arising for determination, underline कर लीजिए, between the state government and any person. तो डिस्प्यूट किसके बीच में होना चाहिए? State government and other person, कोई दूसरा पर्सन और एक पार्टी स्टेट गवर्नमेंट होनी चाहिए। इन सारी चीजों को डिसाइड करने के लिए और between parties any proceeding shall be a revenue court. ये सारी प्रोसीडिंग जब रेवेन्यू ऑफिसर या बोर्ड कर रहे हैं तो इनके ऊपर रेवेन्यू कोर्ट के पावर कंफर किए गए हैं। That is 31, बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। 32 भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि इनहेरेंट पावर किसमें है। अब इनहेरेंट पावर वैसे ही है जैसे सीपीसी वगैरह सीआरपी सब में जैसे कोर्ट के पास इनहेरेंट पावर होता है, वैसे इनहेरेंट पावर यहाँ पे रेवेन्यू कोर्ट्स के पास है। प्रोविजन से क्वेश्चन आता है कि इनहेरेंट पावर किस सेक्शन में दिया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद सीधे, अ, मार्क कर लीजिए सेक्शन 35।
Hearing in absence of party, so party की एब्सेंस में भी हियरिंग हो सकती है, 35 से सीधे, अ, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और सबसेक्शन 2 भी इसका आप देख लीजिए, 35 का सबसेक्शन 2 है, if any party to a case और proceeding before a revenue officer does not appear on the date fixed for hearing after due service of a notice और summon on him, the case may be heard and determined in his absence और मे बी डिसमिस्ड। तो उसकी एब्सेंस में भी केस पे हियरिंग हो सकती है या डिसमिस भी हो सकता है। सबसेक्शन 3 इंपॉर्टेंट है। सबसेक्शन 3 बता रहा है कि अब अगर मान लीजिए आपकी एब्सेंस में हियरिंग हो गई और डिसीजन आ गया तो उसको आप सेट असाइड करवा सकते हैं। The party against whom any order is passed under subsection 2 may apply, underline करिए, विद इन 30 डेज, 30 दिन के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं from the date of such order और knowledge of the order in case of notice और summon was not duly served to have it set aside. तो उसे सेट असाइड कराने के लिए ये ध्यान रखिएगा कि 30 दिन के अंदर आपको एप्लीकेशन फाइल करनी है। इसके बाद आ जाइए एडजर्नमेंट सेक्शन 36। तो किस सेक्शन में है एडजर्नमेंट, ये क्वेश्चन बनता है, तो 36 इंपॉर्टेंट है। और कितनी बार एडजर्नमेंट मिल सकता है, तो प्रोवाइजो में दिया है provided that each party may be granted not more than 3 adjournment, ये ध्यान रखिएगा। सो मैक्सिमम 3 एडजर्नमेंट मिलेंगे। इसके बाद 37 पावर टू अवार्ड, uh, कॉस्ट में सिर्फ कंटेंट बेस्ड सवाल आता है, सिर्फ सेक्शन का क्वेश्चन आपको यहाँ पे आएगा कि ये किस सेक्शन में दिया है, तो 37 में दिया है, कॉस्ट अवार्ड कर सकता है कोर्ट, उसके पास पावर है। एक और प्रोवाइजो इंपॉर्टेंट है इसका, ये भी देख लीजिए। प्रोवाइजो इंपॉर्टेंट है कि जो लीगल प्रैक्टिशनर की फीस होती है वो कॉस्ट में इंक्लूड नहीं होगी। लीगल प्रैक्टिशनर की फीस यहाँ इंक्लूड नहीं होती कॉस्ट में, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सेक्शन 37 से। इसके बाद सीधे आप आ जाइए नेक्स्ट चैप्टर पे। So the next chapter is appeal revision review. इस अपील के चैप्टर को पढ़ने के लिए वो हायरार्की का चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है जो पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया, वो अगर दिमाग में है तो अपील पढ़ने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फर्स्ट अपील सेकंड अपील दोनों यहाँ होती हैं, लिमिटेशन से क्वेश्चन आता है। तो देखिए सेक्शन 44 जो है ये बात कर रहा है अपील की, appeal and appellant appellate authorities 44। तो 44 में जो पूरा आप यहाँ पे वो देख पा रहे हैं, जो ए से लेके एच तक जो पूरा दिया हुआ है कि किसकी अपील कहाँ जाएगी, यहाँ मेनली क्वेश्चन जो आते हैं वो वहीं से आते हैं, जितनी चीजें हमने पिछले चार्ट में इंक्लूड कर ली हैं। सो ये ध्यान रखिएगा, जैसे ए में दिया है सब डिविजनल ऑफिसर, एसडीओ के पास, अ, If such order is passed by any revenue subordinate to the subdivisional officer to the SDO, तो एसडीओ के पास किसकी अपील आएगी? एसडीओ के सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स की। अब सबॉर्डिनेट, अगर आपको वो हायरार्की याद है, एसडीओ के नीचे तहसीलदार, नायब तहसीलदार, वो सब आते हैं, उन सब की अपील एसडीओ के पास जाएगी। एसडीओ की अपील किसके पास जाएगी? तो उसके लिए सिंपल है भाई, एसडीओ के ऊपर सीधे कलेक्टर है तो कलेक्टर के पास जाएगी। कलेक्टर की अपील किसके पास जाएगी? तो वो जाएगी आपका कमिश्नर के पास, ठीक है। कलेक्टर की अपील जाएगी कमिश्नर के पास और कमिश्नर की अपील जाएगी बोर्ड के पास। बस वो हायरार्की आप दिमाग में रखिए, ये सब पढ़ने की जरूरत ही नहीं है सच। इसके अलावा भी कुछ चीजें इसमें दी हुई हैं कि अपील कौन सी कहां जाती है, बट क्वेश्चन इन्हीं से आता है, इन अथॉरिटीज वाले से ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आता है। फिर जो इसका सबसेक्शन 2 है वो भी इंपॉर्टेंट है, वो सेकंड अपील की बात करता है। तो यहां एक चीज ये ध्यान रखिएगा कि सेकंड अपील जो आपकी स्टार्ट होती है वो सीधे कमिश्नर के पास जाती है, जैसा इसके क्लॉज ए में दिया हुआ है, by the sub divisional office, officer और द डेप्यूटी सर्वे ऑफिसर और कलेक्टर और the district survey officer to the commissioner. तो सारे, अब वो जो दो हायरार्की पिछले वीडियो में मैंने आपको बताई थी, एक, अ, डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर वाली एक जो चलती है, लैंड सर्वे वाली अलग और इधर वाली अलग, इसको आप पढ़ेंगे और चार्ट सामने रखेंगे बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। लेकिन जो सेकंड वाली अपील है, सेकंड अपील जो है वो स्टार्ट ही सीधे कमिश्नर से होगी। कमिश्नर के नीचे जो, जो भी लोग हैं, कलेक्टर हो गया है ना, एसडीओ हो गया, इन सबकी सेकंड अपील जो होगी वो कमिश्नर ही सुनेगा। और एक चीज और ध्यान रखिएगा, वो जो सेकंड हायरार्की चल रही है लैंड सर्वे वाली, जिसमें एसडीओ आता है, ठीक है, डेप्यूटी सर्वे ऑफिसर आता है, उन सब की अपील कमिश्नर लैंड रिकॉर्ड के पास नहीं जाती, वो भी कमिश्नर के पास ही आती है। ये मैंने पिछले चार्ट में भी आपको बताया था, तो बस ये ध्यान रखिएगा। और कमिश्नर की तो बोर्ड के पास ही जाएगी, ठीक। तो उस चार्ट के फॉर्म में आप इसको कर लेंगे, ज्यादा आपके लिए इजी है। ग्राउंड एक बार पढ़ लीजिए, सबसेक्शन 3 के इंपॉर्टेंट है, ग्राउंड से भी क्वेश्चन आता है, किस ग्राउंड पे होती है या किस ग्राउंड पे नहीं होती, उसको मार्क कर लीजिए और एक बार उसको पढ़ लीजिए। 46 ये भी इंपॉर्टेंट है, किन ऑर्डर्स से अपील नहीं होगी। एक बार इसके जो, अ, क्लॉज ए में दिया हुआ है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ बस पढ़ लीजिए, फिफ्थ वाले में बहुत सारे सेक्शन मेंशन है, उसको छोड़ दिए, वहां से नहीं आता, इन ऊपर से ही क्वेश्चंस, आ, क्वेश्चन आ सकता है आपको, किन ऑर्डर के अगेंस्ट अपील नहीं होगी। फिर लिमिटेशन तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका प्रोविजन भी आ सकता है, ठीक है, ये 44 भी इंपॉर्टेंट है प्रोविजन, 46 भी इंपॉर्टेंट है, और 47 तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और लिमिटेशन अब बहुत बड़ा सिंप्लीफाई कर दिया, 2018 के अमेंडमेंट के पहले अलग-अलग था, रिवीजन के लिए अलग, अपील के लिए अलग, बट अब सब कुछ सिंप्लीफाई करके इट इज 45 डेज, ये ध्यान रखिएगा कि 45 डेज लिमिटेशन पीरियड है अपील करने के लिए, फर्स्ट अपील सेकंड अपील दोनों में।
पावर ऑफ एपेलेट अथॉरिटी कहां दिया हुआ है, सेक्शन थोड़ा देख लीजिए ध्यान से, ठीक है। और इनके पास लगभग सारे पावर होते हैं एपेलेट के पार्ट, वो कुछ भी कर सकते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट 49 नहीं है। लेकिन फिर रिवीजन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सेक्शन से भी क्वेश्चन आता है कि रिवीजन किसमें दिया हुआ है और कौन-कौन रिवीजन करता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आप कंटेंट में, the board में एट एनी टाइम, जो जब बोर्ड अगर कर रहा है सो बोर्ड कर सकता है ओन इट्स ओन मोशन भी कर सकता है या फिर एप्लीकेशन ऑफ पार्टी पे भी कर सकता है। किसके ऑर्डर का रिवीजन करेगा? कमिश्नर के ऑर्डर का रिवीजन करता है बोर्ड। फिर सेकंड बी जो दिया हुआ है वो किसके ऑर्डर का, तो वो अपने सबऑर्डिनेट, कमिश्नर अपने सबऑर्डिनेट के बुला सकता है, वो भी दोनों ओन मोशन भी और एप्लीकेशन भी। इसके बाद सी में दिया है कलेक्टर, सो कलेक्टर या फिर डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर वो अपने सबऑर्डिनेट ऑफिसर्स के ऑर्डर्स की फाइल बुला सकते हैं, खुद उसको देख सकते हैं या किसी दूसरे ऑफिसर के पास ट्रांसफर कर सकते हैं। ग्राउंड्स भी इसके इंपॉर्टेंट है, जो आगे ग्राउंड्स दिए हुए हैं किन ग्राउंड पे, अ, रिवीजन होता है उनको भी आप एक बार ध्यान से पढ़ लीजिए, प्री में ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। फिर जो सबसेक्शन 2 है इसका वो भी इंपॉर्टेंट है, 50 का सबसेक्शन 2 जो है वो भी इंपॉर्टेंट है। No application for revision shall be entertain, कब आप एप्लीकेशन नहीं दे सकते अगेंस्ट एन ऑर्डर अपीलेबल, जहां अपील अलाउड है वहां नहीं, ये सारे एक बार आप पढ़ लीजिए, इंपॉर्टेंट है। लिमिटेशन पीरियड इंपॉर्टेंट है, 45 डेज, ध्यान रखिएगा। अगर ओन मोशन के लिए तो देखिए एज सच कोई लिमिट नहीं है, बट केसेस में ये हेल्ड हुआ है कि रीजनेबल टाइम के अंदर करना है कोर्ट को ओन मोशन पे जब कर रहा है। और पार्टी की एप्लीकेशन पे तो पार्टी के पास टाइम है, जिस ऑर्डर के अगेंस्ट रिवीजन कराना है उसके आने के 45 डेज के अंदर आपको एप्लीकेशन देनी है, ठीक है। इसके बाद इसका जो सबसेक्शन 4 है वो भी आप थोड़ा सा देख लीजिए, सबसेक्शन 4 भी इंपॉर्टेंट है कि स्टे कर देंगे प्रोसीडिंग अगर आप रिवीजन कर रहे हैं तो। और 5 में जो दिया हुआ है वो ये है कि दूसरी पार्टी को नोटिस देना है, अगर रिवीजन हो रहा है तो दूसरी पार्टी को नोटिस देना है। बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है 4 5, लेकिन मेंस के लिए काफी इंपॉर्टेंट है रिवीजन, ध्यान रखिएगा। रिव्यू बहुत इंपॉर्टेंट, सेक्शन से भी क्वेश्चन आता है रिव्यू। रिव्यू आपको पता है जब कोई कोर्ट खुद अपने ऑर्डर को सुनता है, that is actually review of order. So देखिए द बोर्ड और एनी Revenue ऑफिसर कोई भी कर सकता है, सुमोटो भी कर सकते हैं, और ये पार्टी की एप्लीकेशन, दोनों तरीके से रिव्यू हो सकता है। प्रोवाइजो इंपॉर्टेंट है इसका, किसको किस रिव्यू करने के लिए सैंक्शन क्या-क्या चाहिए वो एक बार जरूर आप ध्यान से प्रोवाइजो में देख लीजिए, जो पूरा दिया है किसको किससे सैंक्शन लेना है, कब लेना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ रिव्यू में, वो जरूर देख लीजिए। और इसके अलावा पीरियड ऑफ लिमिटेशन तो इंपॉर्टेंट है, ये सिंप्लीफाई हो गया एकदम, 45 डेज दिया हुआ है सब में, चाहे अपील हो, फर्स्ट हो, सेकंड हो, रिवीजन हो, रिव्यू, सब में 45।
इसके बाद आ जाते हैं हम, अ, नेक्स्ट प्रोविजन, तो वो सीधे नेक्स्ट चैप्टर है, चैप्टर 6 पे आ जाइए सीधा। So that is land, sorry, uh, that is land and land revenue, chapter 6। So chapter 6 में 57 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 57 प्रोविजन से ही सिर्फ क्वेश्चन आता है कि पूरे लैंड पे जितना भी लैंड है मध्य प्रदेश में उस पे स्टेट की ओनरशिप है, मिनरल्स पे भी स्टेट की ओनरशिप है, ये किस सेक्शन में दिया है, तो 57 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 58 में है liability, liabilities of, uh, land holders, उनकी, uh, land revenue पे करने की लायबिलिटी। जैसा मैंने पिछले वीडियो में इस पर्पस के, इस, इस एक्ट के पर्पस के बारे में आपको बताया था कि पर्पस क्या है, land revenue कलेक्ट करना है, क्योंकि आप स्टेट का लैंड उनके बिहाफ पे होल्ड कर रहे हैं। सो, पूरा जितना भी लैंड है उससे land revenue पे होनी है, बस इसके कुछ एक्सेप्शन है जो इस एक्ट में दिए हैं। तो 58 कहता है सारे लैंड से land revenue पे होनी है अगर एग्जेम्प्टेड नहीं है, अलग से एग्जेम्पशन अगर मिला है इस एक्ट में तो नहीं देना है, अदरवाइज देना है। 58A exemption from payment of land revenue, ये उस चीज को, अ, बताता है कि कौन-कौन से लैंड एग्जेम्प्टेड है। बहुत इंपॉर्टेंट है। सेक्शन से तो क्वेश्चन उतना, मतलब ये जो सेक्शन का क्वेश्चन कंटेंट बेस्ड तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट वो कौन सा लैंड है, एग्रीकल्चरल लैंड का ही मेनली आता है जो इसके क्लॉज ए में दिया है। Any holding up to 2 hectares, ये जरूर ध्यान रखिए। अप टू 2 हेक्टेयर्स अगर एग्रीकल्चरल लैंड है तो उस पर land revenue पे नहीं करनी है, 2 से ज्यादा है तभी करनी है। बाकी बी में दिया है किसी और लैंड को भी एग्जेम्प्ट स्टेट गवर्नमेंट कर सकती है, बट एक ऑलरेडी दिया है 2 हेक्टेयर्स एग्रीकल्चरल लैंड, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसके बाद 59 ये बताता है, ये सेक्शन का क्वेश्चन यहां से आता है। 59 ये बताता है कि लैंड जिस पर्पज के लिए यूज हो रहा है उसके हिसाब से land revenue डिसाइड होगी। तो जो कैलकुलेशन होगा land revenue का वो किस पे बेस्ड होगा, लैंड किस पर्पस के लिए इस्तेमाल हो रहा है, एजुकेशनल पर्पस, वो पूरा लिस्ट उसमें दी हुई है, सब बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ध्यान रखिएगा पर्पस के हिसाब से डिसाइड होगी land revenue. और अगर आप डाइवर्जन करते हैं, पहले किसी और पर्पस के लिए इस्तेमाल कर रहे थे, अब आप दूसरे पर्पस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, तो भूमि स्वामी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है स्टेट गवर्नमेंट को इंटीमेट करना, ये ध्यान रखिएगा, वो इंटीमेशन आपको करना है। इसके बाद यहां इंपॉर्टेंट है सेक्शन 60। सो 60 देखिए, assessment ऑफ अनअसेस्ड लैंड। कोई ऐसा लैंड है जिसपे land revenue का assessment नहीं हुआ है तो कौन करेगा, ये मार्क कर लीजिए, लास्ट लाइन में दिया है बाय the collector, इसको मार्क कर लीजिए। सो अनअसेस्ड लैंड का assessment करता है कलेक्टर। अथॉरिटीज के क्वेश्चंस आते हैं प्री में सबसे ज्यादा।
इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2018 अमेंडमेंट के बाद जो 7 और 8 पहले जो थे दोनों हटा के ये 8 आया है, ठीक है। लैंड सर्वे काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में पिछले वीडियो में भी बात की गई है। पूरा सेक्शन 65 से ही हमने वो अथॉरिटीज का कंक्लूजन ड्रॉ किया था कि कौन किसका सबऑर्डिनेट है। तो सबसे पहले इसमें 61 सेक्शन का ही क्वेश्चन आता है इधर प्री में कि लैंड सर्वे किस सेक्शन में डिफाइंड है, क्या होता है ये नहीं आएगा, बट सेक्शन आएगा किस सेक्शन में लैंड सर्वे डिफाइन किया गया है, तो ध्यान रखिए 61। Appointment of commissioner of land, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। कमिश्नर ऑफ लैंड रिकॉर्ड कौन से सेक्शन में अपॉइंट होता है। अच्छा, लैंड सर्वे का कंटेंट पूरा आप एक बार रीड करिएगा, पिछले वीडियो के साथ अगर करेंगे तो बहुत आसानी से आप समझ जाएंगे वो पूरा जो डिवीजन मैंने आपको बताया था अर्बन नॉन अर्बन लैंड का किस तरीके से होता है। फिर 65 भी हमने पिछले वीडियो में पूरा डिस्कस कर लिया है इन डिटेल, कौन किसका सबऑर्डिनेट है। डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर कलेक्टर ही होता है, डिप्टी सर्वे ऑफिसर एसडीओ होता है। इस तरीके से ये पूरा हमने डिवीजन देखा था, तो उसको एक बार देख लीजिए, क्लैरिटी पूरी रहेगी। उसके अलावा आपको ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। इसके बाद है नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट प्रोविजन 67, इसमें इंपॉर्टेंट है, काफी इंपॉर्टेंट है। Formation of survey number, block number, ये सब कौन करता है, सेक्शन भी इंपॉर्टेंट है, कौन करता है ये ध्यान रखिएगा। सो, ये करता है आपका डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर, जो एक्चुअली कलेक्टर ही होता है, बट यहाँ पे कलेक्टर नहीं है वो, for this purpose his designation is district survey officer. So ये ध्यान रखिएगा, डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर करता है ये पूरा फॉर्मेशन। फिर 70 बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रोविजन से क्वेश्चन आ सकता है कि डिटर्मिनेशन ऑफ आबादी। आबादी होता क्या है, रेजिडेंशियल पर्पसेस के लिए जो लैंड यूज हो रहा है एक विलेज में, उसका डिटर्मिनेशन किस सेक्शन में दिया है और कौन करता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो उसको भी आप मार्क कर लीजिए। डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर ही करेगा, ये भी डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर करता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद 71 भी इंपॉर्टेंट है, power of district survey officer to divide और यूनाइट विलेजेस सेक्टर। दो क्वेश्चन बन सकते हैं, एक सेक्शन का भी और अथॉरिटी का, कौन करता है, तो ध्यान रखना डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर दो अलग-अलग, अ, विलेजेस को यूनाइट कर सकता है या एक विलेज को डिवाइड करके डिफरेंट विलेजेस भी बना सकता है। 72 इंपॉर्टेंट है, assessment, कौन करता है assessment यहाँ पे, ये भी फिक्स कौन करता है। देखिए अनअसेस्ड लैंड का assessment करना है तो वो हमने पीछे, अ, प्रोविजन में पढ़ा, कलेक्टर कर रहा है। तो assessment के लिए मतलब वो किस पर्पस के लिए यूज हो रहा है उस पे बेस्ड assessment. एग्जैक्टली जो अमाउंट फिक्सेशन का काम है कि क्या रेवेन्यू इससे लेना है वो 72 में दिया हुआ है, और ये कौन करता है, डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर, ध्यान रखिएगा district survey officer. So the district survey officer shall fix the assessment on holding at such rate as may be prescribed. तो रेट प्रिस्क्राइब करने का काम पहले हो चुका है, अब उस रेट पे फिक्स कर देने का काम एसडीओ करेगा, सॉरी डिस्ट्रिक्ट सर्वे ऑफिसर कर देगा, ठीक है। इसके बाद 75 है, 75 में power of sub divisional officer to correct error, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
The sub-divisional officer may at any time after the closure of land survey. Land survey हो गया है, उसका क्लोजर हो गया, उसमें अगर कोई एरर निकलते हैं तो उसको करेक्ट कौन करेगा? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, sub divisional officer. Error correction normally अभी आगे भी आएगा तो ध्यान रखिएगा एसडीओ ही करता है एरर करेक्शन का काम। ठीक, सेक्शन का क्वेश्चन नहीं आता यहां से, ये क्वेश्चन नहीं आएगा कि किस सेक्शन में दिया है, अथॉरिटी का ही इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। इसके बाद 77 है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, रूल मेकिंग पावर छोड़ भी सकते हैं उसको। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर पे आते हैं अपन। So chapter 9 is land records. ये चैप्टर काफी इंपॉर्टेंट है, प्री के कई सारे क्वेश्चन यहां से बनते हैं क्योंकि कुछ और ऑफिसर्स इसमें अपॉइंट होंगे जो Revenue ऑफिसर्स नहीं हैं। सो 104 में आप देखिए फॉर्मेशन ऑफ पटवारी हल्काज। तो पहले तो सेक्शन इंपॉर्टेंट है कि किस सेक्शन में है पटवारी हल्काज का फॉर्मेशन, कौन करता है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहां दिया हुआ है the commissioner land record shall for each tehsil arrange the villages into patwari halkas and divide each urban area into sector. तो नॉन अर्बन पटवारी हल्का, अर्बन सेक्टर में, वो पूरा डिवीजन मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया है कौन सा एरिया कैसे डिवाइड होता है, तो वो तो वहां से क्लैरिटी मिल जाएगी कौन कर रहा है। तो ये ध्यान रखिएगा पटवारी हल्काज। अब ये पर्पज अलग है लैंड रिकॉर्ड्स के लिए, जो हमने डिस्कस किया था वो लैंड सर्वे के लिए डिवीजन था, ये लैंड रिकॉर्ड्स मेंटेन करने के लिए एक अलग पर्पज है, थोड़ा डिवीजन इसीलिए चेंज हो सकता है। तो पटवारी हल्काज कौन बनाता है और सेक्टर कौन बनाता है ये ध्यान रखिएगा, कमिश्नर लैंड रिकॉर्ड, और उसके लिए अपॉइंटमेंट, ठीक है। तो पटवारी हल्काज के लिए अपॉइंटमेंट होता है पटवारी का, और नगर सर्वेक्षक का अपॉइंटमेंट होता है सेक्टर के लिए, ये नगर सर्वेक्षक बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये लोग रेवेन्यू ऑफिसर नहीं होते, ये भी ध्यान रखिएगा। इनका अपॉइंटमेंट कौन करता है तो ये अलग अथॉरिटी है। देखिए पटवारी हल्का और सेक्टर बनाने का काम कमिश्नर लैंड रिकॉर्ड करेगा, लेकिन नगर सर्वेक्षक और पटवारी का अपॉइंटमेंट जो है वो सबसेक्शन 2 में दिया हुआ है, वो करता है आपका कलेक्टर। दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पटवारी हल्का कौन बनाएगा, सेक्टर कौन बनाएगा, और नगर सर्वेक्षक या पटवारी का अपॉइंटमेंट कौन करेगा। सो अपॉइंटमेंट कलेक्टर करेगा और वो बनाने का काम कमिश्नर लैंड रिकॉर्ड करेगा। इसके बाद 105, सो 105 है formation of revenue inspector circle in non urban area, ये भी इंपॉर्टेंट है, सेक्शन से भी क्वेश्चन आ सकता है, और रेवेन्यू इंस्पेक्टर सर्कल कौन बनाता है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए commissioner land record shall arrange the patwari halkas in a tehsil into revenue inspector circle, तो इसको रेवेन्यू इंस्पेक्टर सर्कल में डिवाइड कर देगा।
कमिश्नर लैंड रिकॉर्ड। फिर 106, 106 है appointment, appointment of revenue inspector, appointment कौन करेगा ये भी एक क्वेश्चन है। सो अपॉइंटमेंट कलेक्टर, जैसा पिछले में आपने देखा कलेक्टर अपॉइंटमेंट करता है, बनाता कमिश्नर लैंड रिकॉर्ड, तीनों के लिए सेम चीज आप ध्यान रखिएगा, ठीक। इसके बाद 108 बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिर्फ यहां से ये आता है कि रिकॉर्ड ऑफ राइट्स किस सेक्शन में, प्री के लिए तो बस इतना इंपॉर्टेंट है, मेंस के लिए पूरा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बट प्री के लिए बस इतना इंपॉर्टेंट है कि किस सेक्शन में दिया है रिकॉर्ड ऑफ राइट्स, ठीक है, होता क्या है ये सब इधर इंपॉर्टेंट नहीं है। 109 थोड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा नहीं है प्री के लिए इंपॉर्टेंट, बट फिर भी एक बार आप पढ़ लीजिए इसको। Acquisition of rights to be reported, कोई नया पर्सन लैंड में कोई राइट या इंटरेस्ट एक्वायर करता है तो उसको रिपोर्ट करना होता है, किसके पार्ट पास रिपोर्ट करेंगे तो तहसीलदार के पास, या तो नगर सर्वेक्षक या पटवारी के पास, या फिर आप तहसीलदार के पास डायरेक्ट भी कर सकते हैं, दोनों है। तो ये ध्यान रखिएगा। 1010 है म्यूटेशन ऑफ एक्विजिशन, 9 से रिलेटेड है, प्री के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है दोनों प्रोविजन वन, अ, 109 और 110। बस ध्यान रखिएगा किन के पास इस बात की इंफॉर्मेशन देनी है, 9 में भी 10 में भी सेम अथॉरिटीज हैं। इसके बाद ज्यूरिसडिक्शन ऑफ सिविल कोर्ट 11 काफी इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए। ज्यूरिसडिक्शन ऑफ सिविल कोर्ट, तो देखिए इसमें दिया है the civil court shall have jurisdiction to decide any dispute to which the state government is not a party. ये मार्क कर लीजिए, स्टेट गवर्नमेंट जहां पार्टी नहीं है वहां सिविल कोर्ट का jurisdiction relating to any which is recorded in the record of right. तो रिकॉर्ड ऑफ राइट में कोई भी मैटर है तो इसको डिसाइड, रिकॉर्ड ऑफ राइट के मैटर को डिसाइड करने का पावर सिविल कोर्ट का है तो, लेकिन कौन से मैटर में जिसमें स्टेट गवर्नमेंट पार्टी ना हो, यहां साफ साफ दिया हुआ है स्टेट गवर्नमेंट पार्टी नहीं होनी चाहिए, तब आप डिसाइड कर सकते हैं, ठीक। इसके बाद 113 करेक्शन, यहां फिर ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करेक्शन कौन करता है रिकॉर्ड ऑफ राइट में, तो रिकॉर्ड ऑफ राइट का जो करेक्शन होगा वो कलेक्टर करेगा, ध्यान रखिएगा। The collector may at any time correct और cause to be corrected, clerical. Record of right में करेक्शन कलेक्टर करेगा, ठीक। लैंड सर्वे क्लोजर के बाद एसडीओ करेगा लैंड सर्वे, ये ध्यान रखिएगा। फिर, अ, 114 में लैंड रिकॉर्ड है, बस प्रोविजन याद रखिएगा कि लैंड रिकॉर्ड किस सेक्शन में है, बस इससे ज्यादा नहीं प्री के लिए तो। इसके बाद, अ, 14A है भू अधिकार पुस्तिका, बस ये ध्यान रखिएगा कि भू अधिकार पुस्तिका किस सेक्शन में है, बाकी कुछ नहीं फिलहाल तो। मेंस के लिए तो ये पूरा चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 115 करेक्शन ऑफ रॉन्ग और incorrect entry in land record. Land record में कोई इनकरेक्ट एंट्री हुई है तो उसका करेक्शन जो है वो एसडीओ ही करेगा, सब डिविजनल ऑफिसर।
ठीक है, सिर्फ एक जगह कलेक्टर आ रहा है रिकॉर्ड ऑफ राइट में करेक्शन करने, बाकी एसडीओ करेगा। प्रिजम्पशन सेक्शन इंपॉर्टेंट है 117, बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो भी एंट्रीज हैं लैंड रिकॉर्ड में कोर्ट उसको करेक्ट ही प्रिज्यूम करेगा। अगर कोई पर्सन कॉन्ट्ररी, अ, प्रूफ करना चाहता है या वो ये असर्ट कर रहा है कि नहीं है जो लैंड रिकॉर्ड में एंट्री गलत है, तो बर्डन ऑफ प्रूफ आपके ऊपर रहेगा, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि कोर्ट तो इन्हें सही प्रिज्यूम करेगा। The next chapter is chapter 10, boundaries and boundary marks, survey marks. देखिए इस चैप्टर से थोड़े से कम क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लेकिन उनको हम देख लेते हैं कौन-कौन से स्पेसिफिक क्वेश्चन आएंगे। तो सबसे पहले है section 125, disputes regarding boundary between village, sector, survey number, block number and plot number. ये जो डिवीजन होता है लैंड का अलग-अलग सर्वे नंबर में या प्लॉट्स में, इन पे बाउंड्री मार्क्स बनाए जाते हैं और बाउंड्रीज बनाई जाती हैं। इन बाउंड्री को लेके अगर दो पार्टीज के बीच में डिस्प्यूट है तो उसका रिजोल्यूशन जो होता है वो 125 में है। सेक्शन का क्वेश्चन नहीं आता है, यहां क्वेश्चन आएगा अथॉरिटी का कि इस डिस्प्यूट को रिजॉल्व कौन कराएगा, तो ध्यान रखिए तहसीलदार। तहसीलदार के कई सारे पावर हैं अभी इस चैप्टर में, ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट अथॉरिटी है तहसीलदार। इसके बाद अगर किसी ने दूसरे के लैंड पे पोजेशन ले ली है, सो रॉन्गफुल पोजेशन से इजेक्टमेंट का काम भी कौन कराएगा, तहसीलदार, सेम अथॉरिटी, ध्यान रखिएगा। इसके बाद 127 है demarcation and maintenance of boundary lines. तो लैंड को सेपरेट अलग-अलग करने के लिए जो बाउंड्री मार्क्स या लाइंस बनाई जाती हैं उनको मेंटेन करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी उस भूमि स्वामी की है जो उस लैंड को होल्ड कर रहा है, ठीक। इसके अलावा एक सेक्शन और इसमें आप, अ, ऐड कर लीजिए, that is 128। यहां से क्वेश्चंस आते हैं प्रीलिम्स के। अब ये जो बाउंड्री मार्क्स वगैरह मेंटेन करने हैं अगर आप नहीं करके रखते हैं तो देखिए 128 बेरेट में निकाल लीजिए, वहां मैं आपको मार्क कर देता हूं दो तीन चीजें। तो इसमें सबसे पहले तो अथॉरिटी, कौन इस चीज का ध्यान रखेगा कि बाउंड्री मार्क्स मेंटेन है या नहीं है, अ, एरिया में, तो देखिए पटवारी और नगर सर्वेक्षक, दोनों अथॉरिटीज, पटवारी और नगर सर्वेक्षक इस बात को ध्यान रखेंगे। वो चेक करेंगे कि उनके एरिया में अगर प्रॉपरली बाउंड्री मार्क्स नहीं है किसी पर्टिकुलर लैंड पे, तो जो भूमि स्वामी उसको होल्ड कर रहा है उसको नोटिस देंगे और first of March coming year की फर्स्ट ऑफ मार्च के पहले पहले उसको रिपेयर कराने के लिए बोलेंगे। अगर वो रिपेयर नहीं करा पाता है तो फिर यहां पे वापस तहसीलदार सीन में आ जाएगा, तहसीलदार खुद उसका रिपेयर करवा देगा और जो कॉस्ट होगी वो ऐसे भूमि स्वामी से रिकवर की जाएगी। कॉस्ट के साथ साथ यहां एक पेनल्टी लगाई जाएगी वन थाउजेंड रुपीज की, ये भी मार्क कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट प्रोविजन पे। तो नेक्स्ट प्रोविजन है 131, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है बट फिर भी आप देख लीजिए, अगर ईजमेंट्री राइट जैसे राइट टू वे वगैरह है किसी अनऑक्यूपाइड लैंड से किसी को चाहिए, सो वो सारी रिजोल्यूशन भी इन चीजों का तहसीलदार ही करेगा। कोई अगर ऑब्स्ट्रक्शन लगा के रख रहा है लैंड पे, सो वो ऑब्स्ट्रक्शन रिमूव कराने का काम भी तहसीलदार का है। इसके अलावा अब क्योंकि आप ऑब्स्ट्रक्शन कंटिन्यूअसली करते हैं या तहसीलदार को लगता है आगे भी आप ये रिपीट कर सकते हैं, तो वो 134 में बॉन्ड भी भरवा सकता है तहसीलदार।
135 यहाँ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये उतने इंपॉर्टेंट नहीं थे, बट 35 यहाँ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेक्शन पे भी क्वेश्चन आ जाता है और acquisition of land for road path किस सेक्शन में है, प्लस कौन अथॉरिटी, अब यहाँ पे चेंज हो जाएगा। देखिए बेसिकली ये है क्या, किसी विलेज में अगर ये होता है कि विलेजर्स को लगता है कि वहां पे एक पब्लिक वे की जरूरत है, एक रास्ता बनाने की जरूरत है, तो कलेक्टर के पास इस बात की एप्लीकेशन होगी, या वो खुद से भी कर सकता है। तो कलेक्टर ये काम करवाएगा और रोड अगर उसको देनी है या एक पाथ देना है तो उस पाथ की विड्थ कितनी होगी, ये एक क्वेश्चन यहाँ पे आता है, तो उसकी विड्थ होगी 10 फीट, ये ध्यान रखिएगा 10 फीट की रोड एक दे सकता है। अब क्योंकि उसे रोड देनी है तो वो किसी के लैंड से ही निकाल के देगा, किसी के लैंड के ऊपर ही वो रोड बनेगी जो लोग होल्ड कर रहे होंगे। तो जिसके भी लैंड से ये पाथ निकलता है या रोड बनती है, उसका उतना लैंड एक्वायर कर लिया जाता है और उसे compensation दिलाया जाएगा। सो कलेक्टर विलेजर्स को ही बोलेगा, वही अमाउंट सब लोग, अ, इकट्ठा करेंगे, विलेजर्स को ही compensation का अमाउंट देना होता है और वो compensation ऐसे भूमि स्वामी को दिलाया जाता है जिसके लैंड से ये पाथ होके जा रहा है, जिनके भी लैंड से। So that 135 is very very important. दोनों तीनों क्वेश्चंस इसमें आ सकते हैं, सेक्शन का भी, अथॉरिटी का भी, और कितनी विड्थ होगी ऐसी रोड की, दोनों। Next chapter is chapter 11, starts with section 137। So ये चैप्टर है realisation of land revenue. Land revenue को कैसे रियलाइज किया जाएगा, कैसे वसूला जाएगा। सो 137 सबसे पहले बताता है land revenue is the first charge on land. Land पे पहला चार्ज जो होगा वो land revenue ही होगा। इसके बाद 140 जो यहां से सेक्शन का इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, और, अ, पहला चार्ज क्या होता है लैंड पे वो भी इंपॉर्टेंट है। 140 से लेके सेक्शन अभी इंपॉर्टेंट नहीं है 40, लेकिन यहाँ पे डेट्स इंपॉर्टेंट है। ये बताता है dates on which land revenue falls due and payable. तो एक बार प्रोविजन में आप मार्क कर लीजिए 140, अ, सेक्शन में। सो 140 में दिया है the land revenue payable on account of a year shall fall due on the, underline करिए, फर्स्ट डे ऑफ अप्रैल। तो ये ध्यान रखिएगा फर्स्ट डे ऑफ अप्रैल पे ड्यू हो जाती है, फर्स्ट अप्रैल। और कब तक पे कर देना है, last day of June, last day of June पे पे करना है। दोनों डेट्स इंपॉर्टेंट है यहाँ बस। बाकी 41 में डेफिनेशन है एरियर और डिफॉल्टर की। तो अगर जून लास्ट तक अगर जो अमाउंट पे नहीं हुआ है, जितना भी अमाउंट बचा है वो पूरा एरियर है, और जिसको पे करना है, जिसने पे नहीं किया है, that person is defaulter. बाकी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। 42 है person receiving land revenue bound to give receipt. जो भी land revenue रिसीव कर रहा है उसे, अ, रिसिप्ट एक देनी है। 43 penal interest on delayed payment of land. अगर आप land revenue इस टाइम तक जो टाइम पीरियड दिया हुआ है 40 में वो नहीं देते हैं, एरियर होता है, तो बाद में आपको इंटरेस्ट भी उस पर पे करना पड़ेगा। 44 रेमिशन और सस्पेंशन ऑफ land revenue और फेलियर ऑफ क्रॉप। अब आप सुनते रहते होंगे कई बार, अ, स्टेट गवर्नमेंट ये चीज एग्जेम्प्ट कर देती है कि मान लीजिए किसी पर्टिकुलर एरिया में क्रॉप्स अच्छे से नहीं हुई तो वहाँ पे उ-, उस एरिया को उस पर्टिकुलर ईयर के लिए land revenue देने से एग्जेम्प्ट कर सकते हैं। प्रोविजन आ सकता है, थोड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये नहीं है 40 से लेके 43 तक प्रोविजन नहीं है, बीच का कंटेंट थोड़ा सा देख लीजिए बस, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन 44 थोड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 47 यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट प्रोविजन है इस चैप्टर में, process for recovery of arrear. तो जो भी land revenue का एरियर है उसे कैसे रिकवर किया जाएगा, तो बेरेट में सेक्शन निकाल लीजिए, वहाँ 2-3 क्वेश्चन बनते हैं अलग-अलग, मैं सारे आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो सेक्शन इंपॉर्टेंट है कि एरियर किसमें दिया हुआ है रिकवरी, ठीक है। फिर ये प्रोसेस कुछ एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री की तरह आपको लगेगा। सो देखिए अटैचमेंट करके, अ, जो है रियलाइज की जा सकती है, रिकवर की जा सकती है land revenue अटैचमेंट के थ्रू, मूवेबल इमूवेबल प्रॉपर्टी का अटैचमेंट कर सकते हैं सेल करके, ठीक है। यहाँ इंपॉर्टेंट है इसके बाद प्रोवाइजो जो इसमें दिया है ना, सबसेक्शन 1 के बाद जो प्रोवाइजो दिया है कि कौन सी ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जो अटैच नहीं होंगी for the purpose of, uh, recovery of arrear, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Property not to be attached, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखिए आप एक बार लिस्ट कुछ वैसी ही है जैसे, uh, the necessary wearing apparel, cooking vessels वगैरह हैं, आर्टिशियंस के टूल्स जो हैं वो नहीं होंगे, ठीक है, जो भी डोमेस्टिक यूजेस की चीजें हैं वो नहीं होंगी। इसके बाद इसका जो प्रोवाइजो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन सा लैंड है, लैंड की कितनी क्वांटिटी है जो अटैच नहीं होगी। सो देखिए इसमें दिया हुआ है, uh, provided further that the process specified in clause B shall not permit attachment and sale of holding where the defaulter holds. तो जो डिफॉल्टर है उसके पास फर्स्ट 6 हेक्टेयर और less than 6 hectare of land in the scheduled area. जो डिफॉल्टर है वो शेड्यूल्ड एरिया में है और कितना लैंड होल्ड कर रहा है, 6 हेक्टेयर या उससे कम, तो उसका लैंड अटैच नहीं होगा। अगर 6 हेक्टेयर उससे कम लैंड है तो अटैच नहीं होगा for the recovery of arrear. Second है 4 हेक्टेयर और less than 4 hectare of land in any other area. Other areas में 4 हेक्टेयर तक है उसके पास या उससे कम है तो लैंड अटैच नहीं किया जाएगा। This is very important है, ठीक है। अब इसके बाद, अ, दूसरे सबसेक्शन में देखिए आप, इसके बाद, अ, सेकंड सबसेक्शन ये भी इंपॉर्टेंट है, notwithstanding anything contained in subsection 1 the tehsildar may recover the arrear of land revenue by attaching any financial assets including bank account, locker. ये सारी चीजें भी तहसीलदार अटैच करके रिकवर करा सकता है land revenue का, ठीक है। इसके बाद थर्ड भी इंपॉर्टेंट है, the sub divisional officer may cause any person committing default payment, uh, payment of an arrear of land revenue exceeding 50 lakh. ये एक अंडरलाइन और मार्क कर लीजिए कि एसडीओ अगर कोई ऐसा डिफॉल्टर है जो 50 लाख रुपए तक का डिफॉल्ट कर चुका है, rupees 50 lakh to be arrested and shall be shall send him with a warrant to be confined in civil prison, underline कर लीजिए, for a period not exceeding 15 days. तो भाई अगर 50 लाख रुपए तक का land revenue रिकवर करना है, इतने का अगर डिफॉल्ट आप कर चुके हैं तो एसडीओ आपको सिविल प्रिजन में, अभी कई जगह ये आएगा कि तहसीलदार फाइन लगाएगा और एसडीओ इंप्रिजनमेंट भेजेगा, तो ध्यान रखना फाइन लगाने वाला काम तहसीलदार करेगा, सिविल प्रिजन में भेजने वाला काम एसडीओ ही करेगा। सो यहाँ पे तहसीलदार रिकवर करा सकता है और एसडीओ क्या करेगा, सिविल प्रिजन में भेजेगा। कितने दिन के? 15 दिन के सिविल प्रिजन में भेज सकता है। ठीक है, ये सब एडिशनल प्रोसेस है for the recovery of land revenue, तो ये ध्यान रखिएगा। सो दिस वाज चैप्टर 11 और आज के वीडियो में हम चैप्टर 11 तक ही डिस्कस कर रहे हैं। The next video will be coming soon, जिसमें हम इसके आगे से चैप्टर 12 के इंपॉर्टेंट प्रोविजंस डील करेंगे। तब तक इनको आप बहुत अच्छे से मार्क करके याद कर लीजिए जितने क्वेश्चंस मैंने बताए हैं, and very soon the next video will also be available. Thank you. Hello everyone, so here we are with the next video in continuation with our previous video. पिछले वीडियो में mp lrc के चैप्टर 11 तक के हमने प्रोविजंस और उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए थे, प्रीलिम्स में क्या-क्या बन सकते हैं। आज इसको कंटिन्यू कर रहे हैं फ्रॉम चैप्टर 12। तो चैप्टर 12 है टेन्योर होल्डर्स के लिए। मैंने आपको पहले भी बताया है वीडियोस में कि जो भी लैंड है एमपी में, it belongs to the state government और लोग इसे एज टेन्योर होल्डर होल्ड कर रहे हैं फॉर सम पीरियड, ठीक है, और उन्हें कहा जाता है भूमि स्वामी। सो 157 पहले ये बताता है कि क्लास ऑफ टेन्योर क्या होगा, तो, तो there shall be only one class of tenure holder, that is भूमि स्वामी। सिर्फ भूमि स्वामी का एक ही, अ, क्लास होगा जो लैंड होल्ड करेंगे। तो इसके लिए 158 में फिर डिफाइन किया है भूमि स्वामी होता कौन है। तो मेंस के लिए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूरा डिटेल्स। प्री में सिर्फ सेक्शन का क्वेश्चन आता है कि किस सेक्शन में है भूमि स्वामी डिफाइन। बाकी अगर आपको इस भूमि स्वामी की पूरी डेफिनेशन को याद करना है तो उसके लिए जो हमारा इंट्रोडक्टरी वीडियो है पहला वाला, उसमें रीजंस के बारे में पूरा एक्सप्लेन किया है, वहां से आप बहुत इजीली इसको याद कर सकते हैं। इसके बाद है इंपॉर्टेंट सेक्शन 165। 165 बात करता है राइट्स ऑफ ट्रांसफर, कि भूमि स्वामी के जो राइट्स हैं, जो इंटरेस्ट है, वो कैसे अपना इंटरेस्ट ट्रांसफर कर सकता है और अगर ट्रांसफर करता है तो उस पर क्या रिस्ट्रिक्शन या लिमिटेशन होंगे। तो डायरेक्ट में प्रोविजन निकाल लीजिए 165, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं यहाँ 2-3 प्री के लिए। सेक्शन का क्वेश्चन तो इंपॉर्टेंट नहीं है कि किस सेक्शन में दिया है राइट ऑफ ट्रांसफर, बट यहां से क्वेश्चन ये आता है कि वैसे तो कोई भी इंटरेस्ट ट्रांसफर कर सकता है भूमि स्वामी, बट उस पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं। जैसे अगर मॉर्टगेज किया जा रहा है लैंड का या होल्डिंग का, तो यहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके सबसेक्शन 2 में, 165 के सबसेक्शन 2 का जो ए पॉइंट है वो कहता है आप मॉर्गेज तभी कर सकते हैं जब मॉर्गेज करने के बाद एटलीस्ट 5 एकर्स ऑफ इरिगेटेड लैंड आपके पास बचे, या फिर 10 एकर्स ऑफ अनइरिगेटेड लैंड free from any encumbrance, उस पर कोई चार्ज और कोई इनकम्ब्रेंस या कोई लाइबिलिटी नहीं होनी चाहिए। इतना लैंड एटलीस्ट आपके पास बचना चाहिए तभी आप मॉर्गेज कर सकते हैं, वो मॉर्गेज वैलिड होगा। पहला क्वेश्चन ये, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद एक क्वेश्चन यूजुफ्रक्चुरी मॉर्गेज से रिलेटेड, इसके जो बी पॉइंट में दिया हुआ है वो कि अगर यूजुफ्रक्चुरी मॉर्गेज आप करते हैं तो it should not exceed 6 years, 6 साल से ज्यादा का नहीं होगा। नॉर्मली क्या होता है यूजुफ्रक्चुरी मॉर्गेज में एक्चुअली डेप्ट का जो अमाउंट होता है, डेट का जो अमाउंट है वो उस लैंड से होने वाली इनकम से कंप्लीट किया जाता है। तो वो जब तक पूरा डेट का अमाउंट कंप्लीट नहीं होता यूजुफ्रक्चुरी मॉर्गेज कंटिन्यू रहता है। बट यहाँ एक रिस्ट्रिक्शन इंपोज कर दी है कि 6 साल से ज्यादा <coughs> नहीं होना चाहिए। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अलावा इसका सबसेक्शन 3 भी थोड़ा इंपॉर्टेंट है। सबसेक्शन 3 में यह दिया है कि अगर यूजुफ्रक्चुरी मॉर्गेज के अलावा कोई दूसरा मॉर्गेज आपने किया है तो उस केस में जो इंटरेस्ट अक्रू होगा मॉर्गेज पे, that interest should not exceed half of the principal amount. जो डेट का प्रिंसिपल अमाउंट है उसके आधे से ज्यादा नहीं होगा। ये तीनों क्वेश्चंस यहां बहुत इंपॉर्टेंट है। सेक्शन से नॉर्मली 165 नहीं आता। नेक्स्ट सेक्शन है 168 लीजेस। यहां सबसे पहले तो सेक्शन का क्वेश्चन आ जाता है सीधा सीधा कंटेंट बेस्ड, ठीक है, किस सेक्शन में लीज दिया हुआ है वो। इसके अलावा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 168 में आप डायरेक्ट में मार्क कर लीजिए कि कितने दिन की एग्रीकल्चरल पर्पसेस के लिए अगर लीज है तो मैक्स कितने दिन की होगी, नॉट एक्सीडिंग 5 इयर्स, तो 5 साल से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इधर पे है। इसके बाद लीज के एक्सप्लेनेशन में एक मार्क कर लीजिए, जो लास्ट एक्सप्लेनेशन है डी, उसमें लीज में क्या इंक्लूड नहीं होता वो बताया, वहां से प्री का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थोड़ा बन सकता है, तो इसके एक्सप्लेनेशन का डी पॉइंट एक बार आप देख लीजिए बस, ठीक है। That's all for lease. इसके बाद दो इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन है, 70A और 70B। मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के लिए तो है ही। प्रोविजन से भी क्वेश्चन आता है 70A 70B, और अंदर का जो कंटेंट है उससे अथॉरिटीज का नॉर्मली आता है। इन दोनों में जो अथॉरिटी काम कर रही है वो है एसडीओ, ध्यान रखिएगा। देखिए ये है क्या, मैं आपको एक ब्रीफ बता दूं क्योंकि सिमिलर से लगेंगे आपको पढ़ने में 70 और 70B, but there is difference between the two. Difference is कि जो 70, पहले तो ये डील किसमें करते हैं, ये ऐसे लैंड में डील करते हैं which belongs to a category of aboriginal tribe, क्योंकि एमपी में ट्राइबल पॉपुलेशन ऑलरेडी बहुत ज्यादा है, उनका इंटरेस्ट स्पेसिफिकली प्रोटेक्ट किया गया है। सो, इसी एक्ट के 165 में जिन्हें एबोरिजिनल ट्राइब डिस्क्राइब किया गया है, जिन्हें डिफाइन किया गया है एज एबोरिजिनल ट्राइब, वो अगर कोई लैंड होल्ड करते हैं उनके लिए पर्टिकुलर लैंड अलग से रिजर्व है।
वो लैंड अगर ट्रांसफर हो जाता है किसी ऐसे पर्सन को जो इस कैटेगरी को बिलोंग नहीं करता, जो एब्रोजिनल ट्राइब की कैटेगरी को बिलोंग नहीं करता है, तो वहां पे एक चेक करना बहुत जरूरी है कि वो बोनाफाइड ट्रांसफर है या नहीं, ठीक है। तो 70 या 70 बी दोनों उसी चीज में डील करते हैं, बट थोड़ा सा डिफरेंस है। यहाँ पे एसडीओ इंक्वायरी करेगा और सेटिस्फाई करेगा अपने आप को कि वो बोनाफाइड ट्रांसफर है या नहीं, या <clears throat> जैसे आप 70 के हेड नोट में देख सकते हैं कहीं पे वो बाय फ्रॉड तो ट्रांसफर नहीं किया गया। तो डिफरेंस क्या है दोनों में? तो 70 ए में आपको देखेगा ये 76 का अमेंडमेंट है 1976, और जो ये है ये है 1980 का अमेंडमेंट। अब 76 का जब अमेंडमेंट हुआ था तो यहाँ पे एसडीओ तो अथॉरिटी तो सेम है दोनों में, लेकिन यहाँ ये था कि एसडीओ सुमोटो या फिर ट्रांसफरर की एप्लीकेशन पे, ट्रांसफरर मतलब जो एब्रोजिनल ट्राइब है जिसने अपना लैंड किसी ऐसे पर्सन को ट्रांसफर कर दिया जो उस कैटेगरी को बिलोंग नहीं करता, सो यहाँ ट्रांसफरर एप्लीकेशन देगा एसडीओ को या एसडीओ सुमोटो एक्शन लेगा। अगर उसे लगता है कि वो जो ट्रांसफर हुआ है वो बोनाफाइड नहीं है, उसे लगता है कि कुछ फिशी है उसमें और ट्रांसफरी जो है, जो पर्सन इस कैटेगरी को बिलोंग नहीं करता उसने मैलाफाइड ट्रांसफर करवा लिया है एबोरिजिनल ट्राइब से, तो ऐसे केस में वो इंक्वायरी करेगा और उसे लगता है अगर कि वो ट्रांजैक्शन वाकई बोनाफाइड नहीं है, वो ट्रांसफर बोनाफाइड नहीं है, तो वो रिस्टोर करा देगा लैंड टू दी ट्रांसफरर। लेकिन ये एक्शन कैसे होगा? एसडीओ सुमोटो करेगा या ट्रांसफरर की एप्लीकेशन पे। 70 बी में यहीं पे एक डिफरेंस आ जाता है कि जब 80 का अमेंडमेंट आया तो उसने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ट्रांसफरर पे डाल दी। जिस पर्सन को लैंड ट्रांसफर हुआ है जो ओरिजिनल ट्राइब कैटेगरी को बिलोंग नहीं करता, तो 70 बी ये कहता है कि इस अमेंडमेंट के कमेंस होने के विद इन 2 इयर्स, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विद इन 2 इयर्स ऐसे ट्रांसफरी को जिसके पास लैंड आ गया है जो उस कैटेगरी को बिलोंग नहीं करता, खुद जाके एसडीओ को इन्फॉर्म करना है कि इस ड्यूरेशन में, इसके पहले मतलब 80 के पहले कभी भी मेरे पास आ, इस एक्ट के कमेंस होने से स्टार्ट करते हुए इस एक्ट के अमेंडमेंट 1980 के अमेंडमेंट के कमेंस होने तक, इस पूरे ड्यूरेशन में अगर आपको ट्रांसफर, आपके पास लैंड हुआ है ऐसा जो एबोरिजिनल ट्राइब को बिलोंग करता था, तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आप जाके इन्फॉर्म करिए विद इन 2 इयर्स। और फिर वहां पे सेम चीज देखी जाएगी, एसडीओ देखेगा कि कहीं फ्रॉड से ट्रांसफर तो नहीं हुआ है, हुआ है तो वापस रिस्टोर कराएगा। ये दोनों में बेसिक डिफरेंस है। इसके बाद है सेक्शन 173, ये बहुत इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए, रिलिंक्विशमेंट। रिलिंक्विशमेंट का मतलब होता है टू गिव अप। सो अगर कोई भूमि स्वामी अपना भूमि स्वामी का राइट गिव अप करना चाहता है in favour of the state government, वो ये काम कर सकता है। तो यहां से क्वेश्चन क्या क्या बनते हैं? सबसे पहले तो प्रोविजन, किस प्रोविजन में दिया है रिलिंक्विशमेंट, सो 173। दूसरा, अगर रिलिंक्विशमेंट करना है तो किसको नोटिस देना है, so that authority is tehsildar. Again काफी जगह हमने तहसीलदार पढ़ा, यहां से भी सेम है, तहसीलदार को आपको नोटिस देना है। कितने दिन का नोटिस होगा? तो भाई 30 डेज।
before the commencement of coming agricultural year. जैसे ही एग्रीकल्चरल ईयर जब कमेंस होने वाला है उसके एटलीस्ट 30 दिन पहले आप नोटिस दे दीजिए कि you want to give up your rights, भूमि स्वामी राइट्स, ठीक, दैट इज 73। इसके बाद नेक्स्ट प्रोविजन जो है 77 इंपॉर्टेंट है, डिस्पोजल ऑफ होल्डिंग, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन है। दोनों तरीके से क्वेश्चंस बनते हैं। सबसे पहला तो सेक्शन तो इंपॉर्टेंट है ही भाई, 177 में दिया है। डिस्पोजल ऑफ होल्डिंग बेसिकली है क्या कि कोई भूमि स्वामी अगर उसकी डेथ हो जाती है, किसी भूमि स्वामी की डेथ हो जाती है विदाउट लीगल ईयर्स, उसके कोई लीगल ईयर्स नहीं है और उसकी डेथ हो जाती है, तो ऐसा लैंड टेक ओवर कर लेगा उसकी पोजेशन कौन? तहसीलदार। तहसीलदार ऐसे लैंड की पोजेशन ले लेगा, ठीक है। और उसके बाद वो चांस देगा कि कोई आके क्लेम कर सकता है उसको। तहसीलदार पहले तो पोजेशन लेगा और उसके बाद एक साल के लिए एट अ टाइम उसको लीज पे दे देगा। देखिए स्टेट गवर्नमेंट को अपनी land revenue से मतलब है, रेवेन्यू आनी चाहिए कहीं से भी। अब क्योंकि भूमि स्वामी की डेथ हो गई, लीगल ईयर का पता नहीं है अभी, तो तहसीलदार उसको लीज पे देगा ताकि land revenue तो आती रहे एटलीस्ट, ठीक। और उसके बाद टाइम रहता है कि सबसेक्शन 2 जो है 77, 177 का, वो ये बताता है if within 3 years of the date on which tehsildar takes possession, possession जिस दिन तहसीलदार ने ली है उससे अगर 3 साल के अंदर, 3 इयर्स, विद इन 3 इयर्स, 3 साल के अंदर कोई अगर आके क्लेम कर देता है और अपना टाइटल प्रूफ कर देता है, तहसीलदार को सेटिस्फाई कर देता है, तो तहसीलदार उसे भूमि स्वामी बना देगा। अगर मान लीजिए तहसीलदार के पास कोई ये प्ली लेके जाता है और वो अपने ऑर्डर में रिजेक्ट कर देता है उसका कंटेंशन कि आप लीगली एंटाइटल्ड नहीं है, ऐसे केस में उसके पास रेमेडी क्या होगी, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए सबसेक्शन 3 बताता है कि तहसीलदार ने जो भी ऑर्डर पास किया है उसकी ना तो अपील होगी ना तो रिवीजन, ये लिख लीजिए वहां पे, no appeal no revision against the order of tehsildar. लेकिन एक साल की ड्यूरेशन के अंदर सिविल सूट फाइल कर सकता है। जो भी पर्सन भूमि स्वामी, अ, अपने आप को क्लेम कर रहा है वो सिविल कोर्ट में सिविल सूट फाइल कर सकता है for its to claim his title, और अगर वो टाइटल क्लेम कर देगा तो उसको लैंड मिल जाएगा। और अगर 3 साल के अंदर कोई क्लेमेंट नहीं आता है या सिविल सूट के थ्रू भी अपना टाइटल क्लेम नहीं कर पाता है तो वो होल्डिंग तहसीलदार ऑक्शन के थ्रू सेल ऑफ कर देगा। उसमें जो भूमि स्वामी राइट है उस भूमि स्वामी राइट को किसी और को दे देगा ऑक्शन के थ्रू। ये काम भी तहसीलदार करेगा। ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इस सेक्शन के, ठीक है। पहले तो लीगल ईयर नहीं है जिसका, उस, उस पोजीशन को ले लेगा तहसीलदार, ठीक है। एक साल के लिए एक बार में लीज पे दे सकता है। दूसरा, 3 साल के अंदर अगर किसी को क्लेम करना है तो वो क्लेम कर सकता है। अगर तहसीलदार ऑर्डर रिजेक्ट करता है तो एक साल के अंदर सिविल सूट। ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं यहाँ। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट प्रोविजन 178। यहाँ सेक्शन का क्वेश्चन आता है कि पार्टीशन ऑफ होल्डिंग किस प्रोविजन में है और कौन करवाएगा पार्टीशन। तो पार्टीशन भी तहसीलदार करवाता है, तहसीलदार के पास एप्लीकेशन भूमि, सो मान लीजिए एक लैंड, अब देखिए ये भी पार्टीशन है और 78 ए भी पार्टीशन है, दोनों में डिफरेंस क्या है? 78 में मल्टीपल भूमि स्वामी है एक लैंड के and they want their share to be separated, वो सेपरेट करवाना चाहते हैं, तो भूमि स्वामी कोई भी उनमें से एक भूमि स्वामी तहसीलदार के पास एप्लीकेशन देके अपना जो पोर्शन है उसको सेपरेट करवा सकता है। ठीक, अच्छा यहां से एक क्वेश्चन और बनता है 78 से प्रीलिम्स का कि अगर मान लीजिए भूमि स्वामी वो पार्टीशन करवा रहा है और तहसीलदार उस पार्टीशन को करता है, लेकिन वहां कोई टाइटल का क्वेश्चन आता है कि ये स्पेसिफिक पोर्शन किसका होना चाहिए, तो टाइटल का अगर क्वेश्चन आएगा तो वो तहसीलदार डिसाइड नहीं करेगा। उसके लिए तहसीलदार क्या करेगा, थ्री मंथ्स अपनी प्रोसीडिंग स्टे कर देगा। वो जो प्रोसीडिंग पार्टीशन की कर रहा है उसको थ्री मंथ्स के लिए स्टे करेगा। ये टाइम किस लिए होता है, अब जो भी पार्टी अपना टाइटल क्लेम करना चाहती है, जो भी डिस्प्यूट है टाइटल को लेके, वो सिविल सूट फाइल कर दें। तो सिविल सूट फाइल करने का समय दिया गया है तीन महीने, इसलिए ये क्वेश्चन आता है प्रीलिम्स में कि कितने दिन के लिए तहसीलदार स्टे करेगा प्रोसीडिंग। सो थ्री मंथ्स के लिए वो प्रोसीडिंग स्टे करेगा और सिविल सूट फाइल होगा। फिर सिविल कोर्ट का जो भी जजमेंट होगा अकॉर्डिंगली तहसीलदार अपनी प्रोसीडिंग फिर आगे करता है। ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, किस सेक्शन में दिया है और कितने दिन के लिए तहसीलदार प्रोसीडिंग स्टे करेगा। इसके बाद सेवेंटी ए एक्चुअली ये है कि भूमि स्वामी तो एक है, लेकिन वो अपने जो लीगल ईयर्स हैं अपने जिंदा रहते हुए, वो अभी अलाइव है और उस समय पे वो अब उसके जो लीगल ईयर्स हैं उनके बीच में पार्टीशन अभी से करवा देना चाहता है। उसको पता है बाद में लड़ेंगे सब लोग, इसीलिए वो ड्यूरिंग his life he partition कराना चाहता है, तो भी उसको तहसीलदार के पास जाना है। ये काम भी तहसीलदार कराएगा। ठीक, प्रोविजन इंपॉर्टेंट है, बस कौन कराएगा ये इंपॉर्टेंट है और सेक्शन इंपॉर्टेंट है, किस सेक्शन में दिया है, that's it. इसके बाद 180 restriction on transfer of trees. बेरेट में आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अगर आपने कोई भूमि स्वामी है जो अपना लैंड होल्डिंग ट्रांसफर नहीं कर रहा है, तो वो ट्री उस पे जो उस लैंड पे जो ट्री लगे हुए हैं, सिर्फ ट्री आप ट्रांसफर नहीं कर सकते। अगर आपको करना है तो पूरा लैंड ट्रांसफर होगा। हाँ, उसका जो प्रोड्यूस है ट्री में मान लो फ्रूट्स है, वो आप दे सकते हैं, उसका राइट they सकते हैं कि फ्रूट्स आके कोई कलेक्ट करके सेल ऑफ कर दे, लेकिन ट्री आप ट्रांसफर नहीं कर सकते विदाउट ट्रांसफरिंग दी लैंड। ये इसका सेक्शन भी इंपॉर्टेंट है, इससे भी प्री का क्वेश्चन बन सकता है। और मेन ये चीज भी कि आ, कोई भी भूमि स्वामी लैंड ट्रांसफर किए बिना ट्री ट्रांसफर नहीं कर सकता। इसके बाद देखिए नेक्स्ट आते हैं हम नेक्स्ट चैप्टर पे, chapter 13 government lessee and service land. दो तीन क्वेश्चन प्रीलिम्स के इधर इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो 81 सेक्शन से आता है कि गवर्नमेंट लेसी कौन से सेक्शन में है, ये मार्क कर लीजिए। ठीक है, बाकी क्या होता है क्या नहीं वो सब प्री के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, गवर्नमेंट सॉरी मेंस के लिए गवर्नमेंट लेसी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो डिटेल में तो आपको पढ़ना पड़ेगा, बट अभी रिक्वायर्ड नहीं है फिलहाल। इसके बाद uh, 182 rights and liabilities of government lessee, यहाँ सेक्शन का क्वेश्चन आता है, किस सेक्शन में दिए हैं राइट्स एंड ड्यूटीज, और ये जो ड्यूटीज दी हुई हैं इनको पढ़ भी लीजिए। सब सेक्शन 2 में जो ड्यूटीज हैं कि कब आप आ, के अगेंस्ट एक्शन हो सकता है, तो अगर आप पे नहीं कर रहे हैं जो भी रेंट है वो, और उस तरीके के प्रोविजन एक बार उनको भी देख लीजिए, वो भी इंपॉर्टेंट है। 183 सर्विस लैंड, सर्विस लैंड होता क्या है, किसको मिलता है, ये इंपॉर्टेंट है। तो कोतवार, विलेज में एक कोतवार होता है, उसको दिया जाता है क्योंकि वो गवर्नमेंट के बिहाफ पे, गवर्नमेंट का ऑफिसर है, उसके बिहाफ पे काम कर रहे हैं। सो उसको कुछ एक portion of land, agricultural land अपने सर्वाइवल के लिए दे दिया जाता है, उसे कहते हैं सर्विस लैंड। ठीक है, सेक्शन भी याद रखिएगा किस सेक्शन में है और किसे दिया जाता है। सो कोतवार के पास ये सर्विस लैंड होता है और उसका ऑफिस खत्म होगा तो वो लैंड भी उससे ले लिया जाए, उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं है, डिक्री में अटैच नहीं हो सकता, ये सब चीजें हैं सर्विस लैंड से रिलेटेड। इसके बाद नेक्स्ट, uh, चैप्टर पे आ जाइए 15, एलुवियन डिलुवियन में सिर्फ एक सेक्शन इंपॉर्टेंट है, दैट इज 203। एलुवियन डिलुवियन होता क्या है? तो रिवर बैंक पे जो लैंड है, रिवर से लगा हुआ जो लैंड है, अब कई बार क्या होता है कि, अ, जो जब पानी बढ़ता है तो वो लैंड उस रिवर के अंदर आने लगता है, तो उसको कहते हैं डिलुवियन। और इलुवियन वो है कि जब पानी कम हो जाता है रिवर में तो लैंड का पोर्शन बढ़ जाता है होल्डिंग का थोड़ा सा आपका, अगर आपका रिवर बैंक पे एकदम है होल्डिंग आपकी, तो आपका जो लैंड है वो बढ़ जाएगा, दैट वो जो लैंड बढ़ता है उसको इलुवियन कहते हैं, और जो कम हो जाता है क्योंकि पानी बढ़ गया है, so that is diluvian. So alluvion diluvian का कंसेप्ट, सबसे पहले तो प्री का क्वेश्चन है कि किस सेक्शन में है, ये ध्यान रखिएगा। दूसरा, land revenue पर क्या इंपैक्ट होता है इसका। तो देखिए, किसी के पास मान लीजिए, अ, 10 हेक्टेयर्स है यहाँ पे, अ, लैंड होल्डिंग है, तो अब उस 10 में से अगर मान लीजिए हाफ हेक्टेयर रिवर में चला गया, ठीक, डिलुवियन हो गया हाफ हेक्टेयर का एटलीस्ट, तो फिर आपको उस पूरे एक हेक्टेयर पे, अ, land revenue पे नहीं करनी है, हाफ से ज्यादा लेकिन जाना चाहिए। ऐसे ही जब ऐड हो रहा है लैंड आपके उसमें, वो भी हाफ हेक्टेयर से ज्यादा लैंड आपके इसमें एक्ट होना चाहिए, greater than half hectare. Subsection 2 1 दोनों में ये चीज दी है, हाफ हेक्टेयर से ज्यादा या तो ऐड हो इलुवियन में तो उस पूरे पे आपको फिर land revenue पे करना पड़ेगा, या फिर जो लैंड कम हो रहा है आपका रिवर का पानी बढ़ने से, वो भी हाफ हेक्टेयर से ज्यादा हो, ठीक। So that is alluvion and diluvian. इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर जो हमें पढ़ना है वो है सीधे चैप्टर 17। इसके बाद सीधे विलेज ऑफिसर चैप्टर 17 पे आ जाइए, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के ही क्वेश्चन इधर से मेनली बनते हैं, इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये। 222 पहले तो सेक्शन इंपॉर्टेंट है, पटेल का अपॉइंटमेंट। अब देखिए कोतवार, पटेल, ये सब Revenue ऑफिसर्स नहीं है क्योंकि ये सेक्शन 11 की लिस्ट में नहीं है, लेकिन अपॉइंटमेंट इनका होता है, तो इसके बारे में मार्क कर लीजिए बेरेट में चीजें क्या-क्या क्वेश्चन बनते हैं। तो सबसे पहले तो सेक्शन इंपॉर्टेंट है, अपॉइंटमेंट ऑफ पटेल किस सेक्शन में दिया है, अपॉइंटमेंट कौन करता है, ये क्वेश्चन, सो कलेक्टर करता है अपॉइंटमेंट पटेल का, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हर विलेज के लिए एक पटेल अपॉइंट कर सकता है।
रेम्यूनरेशन कौन फिक्स करता है? 22 में सेक्शन से तो क्वेश्चन नहीं आता, कौन फिक्स करता है रेम्यूनरेशन? सो सेम कलेक्टर ही फिक्स करता है रेम्यूनरेशन, जो स्टेट गवर्नमेंट के रूल्स हैं उसके अकॉर्डिंग। 24 बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन का क्वेश्चन आता है इधर, किस सेक्शन में दी है पटेल की ड्यूटी, पटेल की ड्यूटी, ड्यूटी क्या है वो सब नहीं आता है, क्वेश्चन सिर्फ ये आता है कि ड्यूटीज ऑफ पटेल किस प्रोविजन, किस सेक्शन में दी है, वो ध्यान रखिएगा 224। इसके बाद एक और क्वेश्चन यहां से बनता है पनिशमेंट 227, इसमें भी सेक्शन से क्वेश्चन नहीं बनता है। पनिशमेंट कौन देगा अगर वो अपनी ड्यूटीज ढंग से परफॉर्म नहीं कर रहा है तो पनिशमेंट कौन देगा? तहसीलदार फाइन लगाता है, और कितना फाइन लगा सकता है तो अप टू 1000 रुपीज। दो क्वेश्चन, कौन लगाता है फाइन पटेल के ऊपर और कितना फाइन लगा सकता है, ये दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, दोनों मार्क कर लीजिए, tehsildar and it should not exceed 1000 rupees. इसके बाद है नेक्स्ट कोतवार, सो 230, सेक्शन 230, सेक्शन इंपॉर्टेंट है। कोतवार का अपॉइंटमेंट किस सेक्शन में है, क्योंकि अथॉरिटी यहाँ एज सच स्पेसिफिक दिया नहीं है, स्टेट गवर्नमेंट करवाती है अपॉइंटमेंट। सो बस सेक्शन का क्वेश्चन आता है, किस सेक्शन में कोतवार का अपॉइंटमेंट और ड्यूटीज दी हुई है, बस। इसके बाद बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोविजन है 34, मेंस प्री दोनों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रिपरेशन ऑफ निस्तार पत्रक। दो तीन क्वेश्चन इधर से बनते हैं प्रीलिम्स के भी। पहला तो किस सेक्शन में दिया हुआ है प्रिपरेशन, कौन प्रिपेयर कराता है, तो ध्यान रखिएगा एसडीओ बनाता है निस्तार पत्रक। और ये होता क्या है, तो निस्तार पत्रक जो होता है वो अनऑक्यूपाइड लैंड जो है, जिसका कोई भूमि स्वामी नहीं है, जिसपे कोई गवर्नमेंट लेसी नहीं है, जितना भी अनऑक्यूपाइड लैंड है, मतलब directly in the possession of government जो लैंड है, उसका मैनेजमेंट कैसे होगा। जैसे उस पे जो प्रोडक्ट्स होते हैं कि टिम्बर लगा हुआ है या बाकी वुड है या फिर मड है, सैंड है, ये सब कौन लेगा, कौन यूटिलाइज करेगा, इसका पूरा मैनेजमेंट जो होता है वो इस डॉक्यूमेंट में दिया होता है, that is निस्तार पत्रक। तो तीन क्वेश्चन यहाँ इंपॉर्टेंट है, सेक्शन, कौन प्रिपेयर करता है और किस चीज में डील करता है निस्तार पत्रक, ये भी ध्यान रखिएगा। इसके बाद 235 भी इसमें मार्क कर लीजिए, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है 235, मैटर्स टू बी प्रोवाइडेड, क्या क्या मैटर आएंगे उसको एक बार बस देख लीजिए। 236 प्रोविजन निस्तार पत्र फॉर सर्टेन मैटर, ये मेंस के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। 36 और 37 दोनों ये मेंस के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के लिए नहीं है। निस्तार पत्र पे क्योंकि डिटेल क्वेश्चन आता है। इसके बाद नेक्स्ट आ जाइए वजीबुल अर्ज, सेक्शन 242, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 242 वजीबुल अर्ज क्या होता है, कौन प्रिपेयर करता है, किस सेक्शन में दिया है। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो ये हो गया किस सेक्शन में दिया है वजीबुल अर्ज। प्रिपेयर कौन करता है इस डॉक्यूमेंट को, तो again the authority same SDO.
बनाता है, किस चीज में डील करता है। अब देखिए वो था अनऑक्यूपाइड लैंड से रिलेटेड निस्तार पत्रक। ये एक्चुअली जो भूमि स्वामी है जिनकी पोजीशन में, जिनके पास है लैंड, उस पे किसी दूसरे पर्सन के कुछ राइट्स, ईजमेंट्री राइट्स वगैरह, वो किसका होगा किसके लैंड पे, इस बात का पूरा जो डॉक्यूमेंटेशन होता है वो डॉक्यूमेंट होता है वजीबुल अर्ज। अब यहां आप देख पा रहे होंगे 242 में दिया हुआ है, as soon as maybe after this code comes into force, the sub divisional officer, officer shall in the prescribed manner ascertain and record the customs in each village in regard to, क्या कस्टम है फिशिंग को लेके, वे को लेके, ये सारा। तो आगे दिया है the right to irrigation, right to way और other easement and right to fishing. इसको अगर आपको याद रखना है तो याद रखिएगा वाइफ। क्या क्या डील करता है वजीबुल अर्ज, किन किन चीजों में डील करता है, वाइफ ध्यान रखिएगा, डब्ल्यू से राइट टू वे, आई से इरिगेशन, फिशिंग, ईजमेंट, ठीक, वाइफ। क्वेश्चन आता है which of the following is not included in Wajibul Arz या which of the following is included, तो ये ध्यान रखिएगा बस, ठीक है, 242। इसके बाद आबादी से रिलेटेड प्रोविजन है। आबादी की डेफिनेशन ऑल्दो ज्यादा इंपॉर्टेंट है और कौन, अ, डिसाइड करता है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। 43 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। रिजर्व होता है आबादी, उसके बाद भी अगर इनसफिशिएंट होता है तो 243 में कलेक्टर उसके लिए अरेंजमेंट करता है। मेंस के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। 44 अलॉटमेंट ऑफ आबादी साइट, ये भी क्योंकि आबादी से रिलेटेड पूरा एक मेंस का क्वेश्चन बनता है। ये जो सारे प्रोविजन है 44, 45, 46, 7, 8, 8 तो खैर थोड़ा सा अलग हो जाएगा, इसको प्री के लिए हम पढ़ते हैं। 47 सेक्शन याद रखिएगा, प्री में यहां से बन सकता है कि जो मिनरल है उस पर भी टाइटल किसका होता है, गवर्नमेंट का होता है। ये एक क्वेश्चन बस प्री के लिए ध्यान रखिएगा, बाकी 45, 46 मेंस के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्री के लिए नहीं। 7 को मार्क कर लीजिए, वो एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। फिर आते हैं अपन 248 पे। 248 और 50 दोनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोविजन है, कई सारे प्री के क्वेश्चन हैं इसमें। <coughs> तो सबसे पहले तो 48 में है क्या चीज, ये इंपॉर्टेंट है कि penalty for unauthorised taking possession of land किस सेक्शन में दिया है। 50 डील करता है रीइंस्टेटमेंट ऑफ भूमि स्वामी improperly dispossessed। देखिए डिफरेंस क्या है दोनों में, ये जो लैंड है ये है अनऑक्यूपाइड लैंड। 48 किस में डील करता है, अनऑक्यूपाइड लैंड में, जो किसी की पोजीशन में नहीं है, अभी गवर्नमेंट के पास है, या फिर आबादी जो रिजर्व कराते हैं, या सर्विस लैंड, इन चीजों में डील करता है जो एक्चुअली गवर्नमेंट के ही पास है, और ये स्पेशली भूमि स्वामी में डील करता है। ठीक, ये डिफरेंस है दोनों में। अब देखिए होता क्या है, 248 में मार्क कर लीजिए, अंदर कंटेंट कई सारे क्वेश्चन आते हैं। तो किस चीज में डील करता है, अनऑक्यूपाइड लैंड, आबादी, सर्विस लैंड।
इसमें डील, उस लैंड की के लिए ये है बेसिकली, ठीक। तो ऐसे लैंड पे आपको की कोई पोजेशन ले ले, अनऑथोराइज्ड पर्सन ऐसे, ऐसे लैंड की कोई पोजेशन ले लेता है तो उसका इजेक्टमेंट होगा। इजेक्टमेंट कौन कराएगा? सबसे पहला क्वेश्चन ये तहसीलदार कराएगा इजेक्टमेंट, ठीक। और इजेक्टमेंट तो कराएगा, उस पर अगर कोई क्रॉप वगैरह लगी हुई है तो उस क्रॉप को भी आप खुद हटवा लीजिए या फिर तहसीलदार हटवाएगा तो फिर वो कॉस्ट लेगा उसकी। इसके अलावा तहसीलदार यहाँ पे फाइन लगाएगा। फाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट पैराग्राफ के लास्ट पोर्शन में दिया हुआ है फाइन, उसको मार्क कर लीजिए, अलग से लिख लीजिए 248 का फाइन। सो, यहाँ पे जो तहसीलदार फाइन लगाएगा, to a fine which may extend to 1 lakh, ये ध्यान रखिएगा बहुत ज्यादा फाइन है, 1 लाख रुपीस तक का फाइन लगा सकता है तहसीलदार अगर अनऑक्यूपाइड लैंड पे कोई अनलॉफुली या अनऑथोराइज तरीके से पोजेशन लेता है तो 1 लाख तक का फाइन। इसके अलावा इन एडिशन टू दिस 1 लाख तो लगेगा ही, एडिशन टू दिस अगर वो कंटिन्यूइंग है उसके बाद भी कंटिन्यू करता है पोजेशन तो पर डे के हिसाब से भी लगा सकता है। पर डे के हिसाब से नॉन अर्बन एरिया में, नॉन अर्बन एरिया में ये रहेगा 500 रुपीज पर डे और अर्बन एरिया में ये रहेगा two hundred sorry two thousand rupees per day, ठीक। अर्बन एरिया में 2000, नॉन अर्बन में 500 पर डे, 1 लाख अलग लगेगा एक बार में और उसके अलावा पर डे का ये फाइन। फिर अभी और भी इसका 2A भी इंपॉर्टेंट है, सबसेक्शन 2A। अगर 7 दिन में तहसीलदार ने ऑर्डर पास किया है इजेक्टमेंट का, 7 दिन में अगर ये इजेक्टमेंट नहीं होता है तो फिर एसडीओ आएगा सीन में। यहां भी मैंने आपको पहले भी पिछले वीडियो में बताया था कि फाइन वाइन तहसीलदार लगाता है, इंप्रिजनमेंट में भेजना है तो एसडीओ भेजेगा। तो अगर तहसीलदार ने ऑर्डर पास किया, 7 दिन के अंदर इजेक्टमेंट नहीं हुआ तो अब एसडीओ यहाँ पे सिविल प्रिजन में भी भेज सकता है उस पर्सन को। तो सिविल प्रिजन कितने दिन का? पहली बार में, पहली बार अगर आपने वायलेशन किया है तो 15 दिन, और सब्सिक्वेंट अगर ये होता है तो फिर 6 मंथ, सब्सिक्वेंट वायलेशन में 6 मंथ्स, पहली बार में 15 दिन, दूसरी बार में सब्सिक्वेंट केस में 6 मंथ्स। ये सारे क्वेश्चन यहां से इंपॉर्टेंट हैं 48 से। ऐसे ही 250 है अब। सो 250 में भी देखिए अथॉरिटी सेम है, बस ये काम कैसे होगा, भूमि स्वामी की एप्लीकेशन पे या फिर, अ, उसको खुद लगता है एसडीओ को, तहसीलदार को, तो वो ये काम कराएगा। इजेक्टमेंट का काम दोनों केस में तहसीलदार, जैसे अनऑथोराइज्ड लैंड की पोजेशन ले लिए तो इजेक्टमेंट होगा, भूमि स्वामी को अगर आपने डिस्पोजेस किया है तो दोबारा उसको पोजेशन दिलाई जाएगी। यहां भी तहसीलदार ही काम करेगा। पहला क्वेश्चन तो यही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फाइन यहां से भी क्वेश्चन आता है, तो सबसेक्शन 5 में इसके आप मार्क कर लीजिए, सबसे पहले 50 के सबसेक्शन 5 में मार्क कर लीजिए, एक compensation दिला सकता है जितने भी टाइम आप अनऑथोराइज्ड पोजेशन में रहे उसके लिए compensation दिलाएगा। वो किस रेट पे होगा, तो compensation देखिए pro rata rate of 10,000 rupees per hectare.
टेन थाउजेंड रुपीज पर हेक्टेयर ये कॉस्ट दिला देगा, compensation दिला देगा एक बार में। इसके अलावा इन एडिशन टू दिस, तो फिर सबसेक्शन सेवन में दिया है, इसके अलावा फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का फाइन भी लगा सकता है। ये जो टेन थाउजेंड पर हेक्टेयर दिला रहा है वो उतने जितने दिन भी आपने अनऑथोराइज पोजीशन रखी भूमि स्वामी को डिस्पर्स करके उसके लिए, और उसके अलावा एक फाइन और लगा सकता है पचास हजार रुपए तक का, फिफ्टी थाउजेंड। फिर सेम चीज तहसीलदार ने बोल दिया है आपको कि वापस आप पोजीशन दो भूमि स्वामी को, लेकिन वो पर्सन भूमि स्वामी को दोबारा पोजीशन नहीं देता है। कहने का मतलब तहसीलदार के ऑर्डर को कंप्लाई नहीं करता है विद इन सेवन डेज या फॉर सेवन डेज अगर वो कंप्लाई नहीं हुआ तो फिर यहाँ पे भी एसडीओ आएगा, एसडीओ सिविल प्रिजन। पहली बार में सेम है पंद्रह दिन के लिए सिविल प्रिजन, लेकिन दूसरी बार में यह कहानी बदल जाएगी, दूसरी बार में तीन महीने का सिविल प्रिजन, सिविल इंप्रिजनमेंट। ठीक, ये ध्यान रखिएगा। ये सारे फाइन वाइन और इंप्रिजनमेंट के क्वेश्चन आते हैं, सारे इंपॉर्टेंट हैं। इसके बाद टू फिफ्टी बी भी एक मार्क कर लीजिए, इसमें एडिशन एक ऐड कर लीजिए, इसमें टू फिफ्टी बी भी ऐड कर लीजिए। Failure to vacate land in favour of allottee of land to be an offence. अगर किसी गवर्नमेंट लेसी की तरह किसी को मिला है या कोतवार को सर्विस लैंड मिला है और आप उसको खाली नहीं कर रहे हैं, उसे नहीं दे रहे हैं, आप मान लीजिए पहले से पोजीशन में और अब वो अलॉट किसी और को हो गया है, तो किसी और को अगर अलॉट हो गया है और आप नहीं दे रहे हैं तो इसके सबसेक्शन थ्री में दिया हुआ है कि तहसीलदार लैंड आपसे खाली करवाएगा और पुलिस फोर्स भी यूज कर सकता है उसके लिए। इसके बाद फाइन यहाँ पे भी है, सबसेक्शन फोर में इसके फाइन दिया है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको आप मार्क कर लीजिए। इट मे एक्सटेंड टू, अच्छा ये क्योंकि एक ऑफेंस होगा, अगर आपने कंप्लाई नहीं किया इसको, so it will be treated as an offence, और ऑफेंस होगा मतलब उसके लिए पनिशमेंट होगा, फाइन होगा। सो, यहाँ पे पहले तो इंप्रिजनमेंट दिया है सबसेक्शन फोर में, अप टू थ्री इयर्स इंप्रिजनमेंट दिया जा सकता है आपको, और साथ में फाइन भी लगाया जा सकता है फॉर नॉन कंप्लायंस। ठीक, और इसके अलावा फर्दर ये तो हो गई, एक बल्क में लमसम फाइन लग जाएगा और, अ, थ्री मंथ्स तक का, सॉरी थ्री इयर्स तक का इंप्रिजनमेंट भी दिया जा सकता है। साथ में इसके अलावा एक फाइन और लग सकता है, वो है one hundred for every day, per day hundred rupees fine और हंड्रेड रुपीज पर डे अगर आप कंप्लायंस नहीं करते हैं तो वो एक एडिशनल <laughs> लगाया जा सकता है। ये सारे जो फाइन है इंपॉर्टेंट हैं, कॉस्ट वगैरह फाइन। इसके बाद इसमें आते हैं टू फिफ्टी थ्री प्रोविजन, ये भी इंपॉर्टेंट है, punishment for, uh, contravention of provision. कौन से प्रोविजन की बात करते हैं ये? तो वजीबुल अर्ज और, uh, जो निस्तार पत्रक में जो, uh, रूल्स या जो भी चीजें लेट डाउन करी गई हैं, जो भी, uh, डायरेक्शंस दिए गए हैं, उसका कोई वायलेशन करता है वजीबुल अर्ज और निस्तार पत्रक दोनों का, तो ऐसे केस में ये इसके लिए पनिशमेंट यहां दिया हुआ है। So that punishment would be fifty thousand again.
पचास हजार रुपए तक का फाइन होगा। कौन लगाएगा तो ये ध्यान रखिएगा, ये एसडीओ लगाएगा। यहाँ फाइन भी एसडीओ कर रहा है, तहसीलदार नहीं, इस पर्टिकुलर केस में, जहाँ वजीबुल अर्ज, क्योंकि वजीबुल अर्ज और निस्तार पत्रक दोनों बनाया किसने है, एसडीओ नहीं बनाया है, ठीक है। तो यहाँ अगर आप उसका वायलेशन करेंगे तो यही फाइन लगाएगा, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज तक का फाइन लगा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट मिसलेनियस में 57 मार्क कर लीजिए। यहां से एक ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये और भी कई जगह दिया हुआ है, exclusion of jurisdiction of revenue authorities. कहने का मतलब इसमें दिया यह है कि सिविल कोर्ट का ज्यूरिसडिक्शन नहीं होगा, कुछ मैटर्स पे सिविल कोर्ट का ज्यूरिसडिक्शन नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे रेवेन्यू अथॉरिटीज का है, या तो स्टेट गवर्नमेंट या बोर्ड या revenue officers. So one sorry two fifty seven में यही दिया हुआ है, except as otherwise provided in this code or in any other enactment for the time being in force, no civil court shall entertain any suit. जो कि इनके एम्बिट में आ रहा है या इनके जुरिस्डिक्शन में आ रहा है, उसको सिविल कोर्ट एंटरटेन नहीं करेंगे, ठीक है। और एक्सप्रेसली एक चीज जरूर इसमें जो बाकी मैटर की पूरी लिस्ट दी है, इसका ए बहुत इंपॉर्टेंट है। Any decision regarding any right under subsection 1 of section 57 between the state government and any person. एक तरफ पार्टी स्टेट गवर्नमेंट है, दूसरी पार्टी कोई पर्सन है, इस पे तो सिविल कोर्ट बिल्कुल एंटरटेन नहीं करेगा, ये सिविल कोर्ट एंटरटेन नहीं करेगा, ये रेवेन्यू अथॉरिटीज ही डील करेंगे, उनका एक्सक्लूसिव ज्यूरिसडिक्शन होगा। बाकी जनरल रूल मेकिंग पावर 58 में दिया है, सेक्शन एक्शन ये दोनों इंपॉर्टेंट नहीं है, यहां से बस यही ध्यान रखना कि किन मैटर पे सिविल कोर्ट का ज्यूरिसडिक्शन नहीं है। और यहाँ पे rule making power generally, general जो रूल मेकिंग पावर है वो किसके पास होगा, तो स्टेट गवर्नमेंट के पास है mp lrc में जनरली रूल मेकिंग पावर। वो बस मार्क कर लीजिए कि जनरल जो रूल मेकिंग पावर है it is with the state government, that's it. बस यही क्वेश्चन यहां से बन सकता है। So that's all for MP land revenue code. जितनी चीजें मैंने आपको इन दो वीडियोस में बताई हैं और एक पहले एक जो हमने इंट्रोडक्शन लिया था, इसके अलावा प्रीलिम्स में तो कहीं कोई और क्वेश्चन बनेगा नहीं आपका। जो पांच क्वेश्चन अगर आपने सिर्फ इतना पढ़ लिया है, इतनी चीजें ही सिर्फ आप याद कर लेंगे। और याद करने के लिए इसे पहला इंट्रोडक्टरी वीडियो था जिसमें आपको थोड़ा सा समझ में आ जाए कि चल क्या रहा है पूरे इस एक्ट में। So I hope this video will help you in your preparation and अगर ये आपको यूजफुल लगता है then please like the video and share and subscribe to our channel. Thank you.